प्रदान किया गया 26 जन्वरी 1950 को धूम धाम से मनाए गए पहले गणतंत्र दिवस के बाद से गर्व और गौरव की ये यात्रा जारी है भारती ये गणतंत्र का मूल है हमारा सम्विधान ये देश की शासन व्यवस्था का आधार और पत्प्रदर्शक होने के साथ दुनिया की सर्वाधिक आबादी की अभिलाशाओं और आकांक्षाओं का प्रतीक है ये देश की अनूठी सांस्क्रतिक व्यविधताओं को भी पेश करता है स्वतंत्रता के बाद जब सम्विधान बना तो उसमें देश वासियों को सशक्त बनाते हुए मौलिक अधिकार दिये गए मौलिक अधिकारों में समता या समानता का अधिकार स्वतंत्रता का अधिकार, शोशन के विरुद्ध अधिकार, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, संस्क्रती एवं शिक्षा का अधिकार, सम्विधाने को प्चारों का अधिकार शामिल है मौलिक अधिकारों के साथ सम्विधान ने हमारे कर्थव्य भी बताएं वर्तमान समय में हर देशवासी सही तरीके से अपने अधिकारों का इस्तिमाल करने के साथ कर्तव्यों के प्रती संकल्पित रहे इसके लिए मौजूदा सरकार ने अनुकूल माहौल प्रदान किया है आज के भारत में सभी के लिए न्याय और सम्मान है सरकार की कोशिशों से लोग सशक्त हो रहे है बेहतर वर्तमान के दम पर सुनहरे भवश्य की सपने को साकार करने की दिशा में कदम बढ़ा रहे है करोडों आकांक्षाओं को साकार करते हुए ये राश्ट्र है दुनिया पर में मिसाल कायम करते हुए, नए भारत का निर्मान कर रहा है. The atmosphere here at Kartavyapath, reflective of that pride and joy that each one of us feels in our bones when we see and salute our tricolour. We in the commentary box will be from time to time updating you with the different aspects of today's parade and among them we must highlight the biggest attraction which is the flypast by the Indian Air Force that occurs as a finale to this parade. This year too they are poised to put up a breathtaking show featuring 51 aircraft from the Indian Air Force, Navy and Army of which 29 are fighter aircraft. flying at various altitudes and speeds, these aircraft are channelled into a highly synchronised and seamless continuum, an aerial ballet worth watching. The flypast of course as you know is a huge and complex exercise involving several aircraft, hundreds of personnel, many air bases and of course precision in terms of time. 45-35 गणतन्द दिवस का राश्टिये पर्व, हर भारतिये के लिए गर्व और गौरव का अवसर है. गणतन्द दिवस के इस पावन अवसर पर राश्टियेता के रंगों से दमकता कर्तव विपत, हजारों की संख्या में जहां पर आम जनता, 42,000 टिकेट आम जनता के लिए उपलब्ध कराए गए हैं. और इस आकरशक परेड में देश की समर्द सांस्कितिक विरासत और उन्नत सामरिक शक्तिका अविस्मरणिय प्रदर्शन होता है, और उसे पूर्णता प्रदान करता है भारती वायुसेना का फ्लाइपास्ट. इस वर्ष की परेड के आकरशक फ्लाइपास्ट में 51 वायुयान भाग ले रहे हैं, जिसमें लडाकु विमान शामिल है, हेलिकॉप्टर शामिल है, परिवहन विमान भी शामिल है. देश की वायुसीमा की रक्षा के लिए सतत मुस्तैद भारती वायुसेना के कुशल पाइलट्स लगातार उन्होंने कठिन अभ्यास किया है, और आज आयोजुत होने वाले फ्लाइपास्ट को वर्तमान सरू प्रदान किया है. द्रहता का गौरफ पूर्ण प्रतीख है, भारतीय सेना भारतीय सेना के शौर्ण और अदम्य साहस के गौरफ शाली प्रदर्शन को समेटे, कणतंत्र दिवस पर होगा भव्या फ्लाइपास्ट इस वर्ष फ्लाइपास्ट में वायुसेना के 29 लड़ा को विमांग, आठ माल बाहत विमांग, 13 हेलिकॉप्टर और एक धरोहर विमान सहित कुल 51 एरक्राफ दिखाएंगे आकाश में सहसे कर्तब। कर्तब व्यपत साक्षी बनेगा तेजस, सुखोई और राफेल जैसे विमानों के हैरत अंगेस कर देने वाले एर शो का। इस फ्लाइपास्ट में भरी जाने वाली हर एक उडान की होगी एक खास थीप जो देगी विशेश संदेश। सबसे पहले आकाश में दिखेगा धज फॉर्मेशन। इसमें चार मी-17 हेलिकॉप्टर, तीनों सिनाओं के जंडे और भारतिय तिरंगे को लहरा कर इस पर्व को शुरू करेंगे। इसके बाद बारी होगी रूत्रकी। इसमें चार एडवांस्ट लाइट हेलिकॉप्टर, डाइमंट फॉर्मेशन के जरीए पेश करेंगे असाधार अनकरतब। बास की तरह बैनी नजर रखने वाले शूर वीरों का नायाब प्रदर्शन होगा फॉर्मेशन बास में। इस वर्ष गणतंत्र दिवस परेट पर नमबर 47 कॉर्डन के बहादूर पालेट कर्तव व्यूपत पर बास फॉर्मेशन कॉल साइंग के अंदर उडान भरेंगे। इसमें तीन मिग 29 विमान। आस्मान में अपनी रोमांच कारी उडान से सब को कर देंगे चकत। एर शो का दूसरा हिस्सा देखने को मिलेगा गणतंत्र दिवस परेट के बाद। सबसे पहले बारी होगी प्रचंड फॉर्मेशन की। अर्जुन फॉर्मेशन में एक C295 और दो C130 विमान अपने प्रदर्शन से आपको रोमांचित कर देंगे। मुझे अत्यंत गर्व है कि मेरे अफसर और वाई सायनिक इस गणतंत्र दिवस प्लाइपास के हिस्सा है। इसके बाद अगले कुछ मिंटों तक आस्मान में हैरतंगेज कारनामों से आपको रोमांच में सराबोर करने के लिए वायू युद्धा पेश करेंगे तिरंगा फॉर्मेशन। इसमें शामिल होंगे पांच सारंग एडवांस्ट लाइट हेलिकॉप्टर। इसके बाद तो सुखोई 30 और एक बोईंग E-7 Airborne Early Warning and Control System करतब दिखाने के साथ ही अपनी ताकत का प्रदर्शन करेंगे नेत्र फॉर्मेशन में। वरून फॉर्मेशन में नौसिना के लॉंग रिंज पट्रोलिंग एक राफट पी-8I दो सुखोई 30 विमानों के साथ उड़ान भरेंगे। ये मेल अपने आप में शांदार होगा। जोश अपने चरम पर होगा जब वायू सेन ने शक्ती में इजाफा करने वाले एक C-17 विमार्ग और दो सुखोई 30 मिलकर बनाएंगे भीम फॉर्मेशन आकाश में नजरें टिक जाएंगी जब चार तेजस विमान डाइमंड शेप में प्रस्तुत करेंगे फॉर्मेशन तेजस गणतंत्र दिवस के इसाफ सकता हम चार तेजस विमान डाइमंड फॉर्मेशन में उड़ाएंगे जिसमें की तीन विमान विक फॉर्मेशन में होंगे और चोथा विमान सामने वाले विमान के बिलकुल पीछे और नीचे रहेगा गणतंत्र दिवस की शोभा और बढ़ जाएगी जब छे जैगवार विमान एरो हेड़ शेप में बनाएंगे फॉर्मेशन अमनेट इसके बाद राफेल की गरजना से एक बार फिर गूंज उठेगा कर्तव विपत पजरंग फॉर्मेशन में छे राफेल विमान अपने हैरत अंगेज कारणामों से सब को कर देंगे स्तब्द एक हजार फीट की उचाई पर तीन सुखोई धर्टी लड़ाकू विमान आस्मान में धुएं से बनाएंगे त्रिशूल फॉर्मेशन सबसे अंत में होगा विजय फॉर्मेशन इसमें एक राफेल विमान वर्टिकल चार्ली का विहंगम द्रिश्य पेश कर दर्शपों को कर देगा मंत्रमुग्ध तो इंतजार कीजिए उस रोमांचक और भव्य फ्लाइबास्ट का जिसे बायु सेना ने आपके लिए तयार किया है भारत ये वायु सेना भारत का गौरव और यहां करतव्य पत पर इस बार सजावट कुछ विशेश है यहां पर भारतिय वस्त्र का लाको करतव्य पत के दोनों और अनंत सूत्र के माध्यम से दर्शाया गया है 26 राज्यों के 136 विशेश महमान यहां मौझूद है और साडियों, परिधानों और परदों को यहां फ्रेम्स में करतव्य पत के दोनों और सजाया गया है इनमें 1500 वर्ष पुरानी साड़ी भी है और हर फ्रेम के नीचे एक QR कोड है जिसे स्कैन करके उस परिधान और वस्त्र के बारे में पूरी जानकारी प्राप्त की जा सकती है संस्कृती मंत्राले की पहल और कर्तव्य पत्व पर अनंत सूत्र का संदेश देने के लिए विशेश महमान 136 विशेश अतिथी अलग अलग दीरगां में यहाँ पर मौजूद हैं जिन्होंने अपने प्रदेश की पारमपरिक वेश भूशा का यहाँ पर प्रदर्शन किया ह विशेश अतिथी जैसा हम सब जानते हैं कुल 77,000 दर्शकों के बैठने की जगा है 42,000 आम जनता के लिए और 13,000 विशेश अतिथी और इनमें वो भी शामिल हैं जिनका जिक्र माननिय प्रदान मंत्री ने मन की बात में किया With 108 episodes to its credit, मन की बात remains a unique and outstanding radio program, standing out as one of its kind globally. This distinctive initiative introduced in 2014 by Prime Minister Narendra Modi establishes a remarkable communication endeavor that forges a direct and informal connection with the citizens of India. Addressing a broad spectrum of issues from social initiatives to culture and heritage, youth and education, health and environmental concerns. The radio program serves as a crucial instrument in fostering unity by transmitting the PM's thoughts and perspectives to the public. Its significance transcends conventional governance, acting as a platform that not only imparts information, but also establishes connections, bringing together the diverse fabric of the Indian populace. My dear friends, welcome to you. Hello. The message of mind, or the beginning of your life, is a beginning of your life. मन की बात यानि माननिय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी से जन जन की बात 3 अक्टूबर 2014 को मन की बात कारिक्रम की पहली कड़ी का प्रसारण हुआ तब से लेकर आज तक ये कारिक्रम हर महीने के आखरी रविवार को सुभा 11 बजे प्रसारित होता रहा है सियावर राम चंद्र की जये मेरे प्यारे देश्वासियों मैं नासिक धाम पंच्वटी से कर रहा हूँ पंच्वटी वो पावन धरा है जहां प्रभूस्री राम ने काफी समय बिताया था इसी भाव के साथ आप सभी राम भक्तों को कोटी-खोटी नमन जये शियाराम राजनीती से अलग हटकर ये कारिक्रम जन भावनाओं से प्रेरित होता है यानि मन की बात में लगातार उनमुद्दों और चुनोतियों पर चर्चा की जाती है जिनका देश और देश के नागरिक हर दिन सामना करते हैं गाउं से निकला हुआ एक छोटा सा अभियान सेल्फी विट डोटर कोंतरास्टिये बनाने के लिए मन की बात कारिकरम का बेहद सरानिय योगदान है हमें नहीं पता था कि ओनरेबल प्राइम निस्टर हमें टेल एंड पे बॉर्डर के विलेज में भी देख रहे हैं त्रेवा गाउं में जब उन्होंने लाइव होकर कोई साड़े पांच मिनट बॉर्डर विलेज त्रेवा में जमू में हमसे बात की यह हमारे लिए गौर्व में यह बात है कि ओनरेबल प्राइम निस्टर हमें यह बात बोल रहे हैं लगभग हर स्तर पर मन की बात कारिक्रम ने सकारात्मक्ता की भावना के माध्यम से परिवर्तन कारी भूमिका निभाई है और कहीं न कहीं नकारात्मक दृष्टिकोंड को सिरे से नकार दिया है संभवतह इस कारिक्रम की सबसे खास इवं रोचक बात ये रही है कि ये देश के सौ करोड से भी स्यादा नागरिकों के बीच संचार के बेहद लोगप्रिय और सर्वसुलब माध्यम यानि रेडियो के जरिये एक दूसरे से जुड़ने का साधन बन चुका है वोकल फर लोकल का ये अभियान पूरे देश की अर्थववस्ता को मजबूती देता है माननिय प्रधार मंतरी श्री नरेंद्र मोधी ने 23 अपरेल 2023 को प्रसारित मनकी बात कारिकरम के सोवे एपिसोड को एतिहासिक बताते हुए देशवासियों को बधाई दी थी और सभी को धन्यवाद भी दिया आपने मुझे मन की बात के सौवे एपिसोड पर बधाई दी है लेकिन मैं सच्चे दिल से कहता हूँ दरसल बधाई के पात्रतों आप सभी मन की बात के स्रोता है हमारे देश्वासी है झाल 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 कार्य करें हम लोगों को एक बड़ा मंच दिया है और लोगों की सेवा करने का जो मुझे मिला है उसके में और महिलाओं को भी प्रेरित करना चाहूंगी ऐसे प्रधान मंत्री जी जी नोंने दिल्ली परसनली बुलाया प्रोचसाहन दिया पूरे दुनिया में इसकी एक बहुत ज़ादा प्रमोशन्स हो गई और सब को काम मिला इतने सारे फार्मर्स को लाइवलिवूड मिला कोरोना काल के दौरान प्रधान मंत्री के मन की बात के एपिसोड्स में कोरोना युद्धाओं का नाम लेकर प्रधान मंत्री जी ने देश वासियों से उन्हें सम्मानित करने की अपील की और देश के नागरिकों को वैक्सीन के विकास के चरणों से अवगत कराया इस लड़ाई के अनेको योद्धा ऐसे हैं जो गरों में नहीं गरों के बाहर रहकर कोरोना वाइरस का मुकाबला कर रहे हैं जो हमारे फ्रंट लाइन सोर्जर्स हैं परड़ा मेडिकल स्टाफ हैं ऐसे साथी जो कोरोना को पराजित कर चुके हैं आज हमें उनसे प्रेणा ले लिए हैं 3 अक्टूबर 2014 से अब तक की अपनी अविस्मर्णिय यात्रा के क्रम में मन की बात कारिक्रम एक जन आंदोलन बन चुका है मन की बात का पावन संकल्प है विकसित, खुशहाल और प्रगती शील भारत प्रवंऑर कावने अविसरा के क्रम में मेन की बाताी 10eg विस्मर्णिय पूब है मुपती फ्रगती अभ्री भार्गत टे लग्यricsमर्णिय यंप टो अनी इा खुशफें लिए लून खीज्वर्ण dirt of ट्रगता थैनर्म की नोड़के feminine in fact the Prime Minister Modi participated in the Bastille day celebrations as the guest of honour in July last year in France today Indov-French relations are anchored on principles that have only strengthened over time with the strong defense partnership at its core the two nations are committed to the values of mutual cooperation with deep respect for each other's needs and requirements and they are working together to leverage similar ambitions to empower each other. Two important nations, one in Europe and the other in Asia with a similar conception of the world. Demonstrate once again today that there is a much better chance of creating a multipolar world with cooperation and collaboration as India warmly welcomes President Emmanuel Macron as the Chief Guest for its 75th Republic Day celebrations. Gantantra Divas Samarohu के दोरान विदेशी अथितियों के इस राष्ट्रिय पर्व में आयोजन में भाग लेने की विशिष्ट परंपरा रही है. 26 January 1950 को Irwin Stadium पर आयोजित पहले Gantantra Divas Samarohu में इंडोनेशिया के राष्ट्रपती डॉक्टर सुकर्णो मुख्य अतिति थे और ये परंपरा आज भी 75 गणतंत दिवस पर निर्बाद रूप से जारी है. इस बार के हमारे खास मेहमान हैं फ्रांस के राष्ट्रपती श्री इमैनुवल मैक्रों. भारत और फ्रांस एक और खास बात है इस वर्ष रणिनीतिक साज़दारी की रजट जेहनती मना रहे हैं. कुल बिलाकर ये छठा मौका है जब फ्रांस के नेता मुख्य अतिति के तौर पर गणतंत दिवस समारों का हिस्सा बन रहे हैं. और एक और खास बात है कि भारत और फ्रांस आपसी सहयोग से और स्वतन्त रूप से भी बदलते वैश्विक परदर्श में एहम भूमिकाएं निभाते आए हैं. भारत और फ्रांस विश्वास, सम्मान और प्रतिबद्धता. दोनु देशों के द्विपक्षिय संबंद समय के साथ और होते जा रही हैं प्रगाड. प्राइमिस्टर एलिजबेद बॉन मुझे एरपोर्ट पर रिसीव करने आई थी. यह आत्मियता सिर्फ दो देशों के नेताओं के पिछ नहीं हैं. बल्कि यह भारत फ्रांस की अटूट दोस्ति का पतिवीम है. जहां भी, जब भी, एक देश को समर्थन की आवशक्ता हुई, वहां दूसरे देश ने उसका भरपूर सहयो किया. इस रुणनीतिक साजेदारी के पूरे हो गए हैं 25 साल. फ्रांस, भारत का दूसरा सबसे बड़ा डिफेंस सप्लायर. 1950 के दशक से ही फ्रांस सैन्य विमानन क्षेत्र में भारत के लिए एक विश्वस्नी भागीतार रहा है. भारतीय वायू सेना में पहली पीड़ी के डसो ओरिगन लड़ाकू विमान की खरीद से लेकर, हाल के पंडुपी और रफायल सौदे तक भारत में फ्रांस से कई हथियार खरीदे हैं. इसके साथ फ्रांस टिकनॉलोजी ट्रांसफर कर स्वदेशी उत्पादन ख्षमताओं और संयुक्त उद्यमों के जरिये भारत के रक्षा आधुनी की करण के प्रयाजों में साहेता कर रहा है. भारत फ्रांस मित्रता के सफर में महत्वपूर्ण वर्ष था उन्नी सो अठानवे. जब भारत ने एजिया में उभरती हुई महाशक्ती के रूप में परमान उपरीक्षन किया. तब ततकालीन फ्रांसीसी राष्टपती जैक शिराक ने भारत का साथ दिया. पिछले धाई दशकों में भारत फ्रांस रणनीतिक साजेदारी के तहट आपस में शांती, सुरक्षा, समुद्री सुरक्षा, जलवायू परिबर्दन, अंतरिक्ष, व्यापार, निवेश, शिक्षा और संस्कृती जैसे महत्वपूर्ण क्षेत्रों में सहयोग करते रहे हैं. हमारे सशस्त्र बल नियमित बाचीत कर रहे हैं और पूरा योगदान कर रहे हैं ताकि इस क्षेत्र में शांती और सुरक्षा बनी रहे और अंतर राश्ट्रिया कानून का सम्मान रहे। सम्मानित अतेथी के रूप में भाग लिया। महीं इम्मानिवल मैकरों ने सितंबर में नई दिल्ली में आयोजित G20 शिखर सम्मेलन में भाग लिया। यानि पूरा विश्व एक परिवार है। इसी भावना के साथ भारत और फ्रांस 21 सदी की अनेक चुनोतियों से निपट रहे। गंतंत्र दिवस समारोह में राष्ट्रपती मैकरों की उपस्थती भारत और फ्रांस के बीच सम्मंधों को और प्रगाड करेगी और आने वाले वर्षों में सहियों के नए रास्ते खुलेगी। It is a well-established fact that women play an integral part in any society. It is through the empowerment of women that societies can ensure their growth as well and the Government of India has been focused on promoting nari shakti in the country. Deviंडर में टोण फ्नीलिवी के टिरहा ठ कर जहि coughing से संप्राइ प्रू를 आपक्राइ set पार स्थबर्मेन, इंस वेज़ उब उनिक आपथे बने लिए में पटाष में Under This year in addition to the larger participation of women in the Parade we also have special invitees from various sectors of industry, manufacturing sector, maintenance workers, women space scientists and many more. Around 13,000 special invitees of the Prime Minister being given the Pride of Place making the whole event inclusive, participative and truly democratic. a republic that is by the people, for the people and of the people. सुनिश्चित की गई है, अलग-अलग दीर घाओं में, पारंपरिक बेश गुशा में, यहां पर विशेश अतिथी, इस बार राजश्विगान के बाद पहली बार परेड की शुरुवात में सौ महिला कलाकार अपनी मौजूदगी का पर्चम करतवे पतपर लहराएंगी, य यह बदलता भारत है, यहां अब महिला अबला नहीं, शक्ति है, यह आज की नारी है, नारी तू नारायणी यत्र नार्यस्त पूजन ते रमन ते तत्र देवता जहां नारी का सम्मान होता है, वहां सुख और सम्रिधी का स्वाभाविक रूप से वास होता है सशक्त और समठ महिलाएं, हमेशा से ही भारत की गौरफ शाली संस्पृती की पहचान रही है मैं भी एक बेटी हूँ और मेरी भी एक बेटी है मैं भारत की समाज का मार्गदर्शन किया है मैं धरा हूँ यत्र नायस्त पूजयंते, रमन ते तत्र देवता यत्र यतास्त तुन पूजयंते, सरपास तत्रा फलाक्रिया नारी तू नाराइनी है कि धै वाक्य के साथ पिछले नौ सालों में मोधी सरकार ने न सिर्फ नारी सशक्तिकरण के लिए काम किया है बलकि भारतिय संस्प्रिती के अनुरूप जो नारी को सम्मान मिलना चाहिए वो भी दिया है समावेशी शासन के एक नई युग की शुरुवात करते हुए पिछले नौ सालों में प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी की नेत्रित्व में महीला सशक्तिकरण को चरितार्थ किया गया है तेश में समान प्रतिन धित्व के लक्ष के साथ अमरित काल में समावेशी संसदिय लोकतंत्र की मसबूत नीव रखने के लिए नारी शक्ती बंदन विधेया संसद से पारित किया गया ताकि लोक तंत्र के मंदर में महिलाओं की बात प्रबल रूप से रखी जा सके और उनके मुद्दों पर अधिक जोरदार ढंग से चर्चा की जाए मुसलिम महिलाओं को तीन तलाक के दंश से चुटकारा दिलाने की आबाज लंबे समय से उठती रही थी लेकिन दूसरी बार सत्ता में आने के ततकाल बाद पीएम नरेंद्र मोदी की सरकार ने राजनीतिक इच्छा शक्ति दिखाई और मुसलिम महिलाओं को ट्रिपल तलाक के दंश से चुटकारा दिलाने का काम किया महिला सशक्तिकरण के लिए समर्पित मोदी सरकार ने पिछले 9 सालों में महिलाओं को सशक्त और सम्रिथ बनाने के लिए कई उजदाओं की शुरुआत की जिस से खेलों से लेकर रोजगार, महिला स्वास्य और आत्म निर्भर बननी की दिशा में महिलाओं का मार्ख आज मोदी सरकार के बल पर स्वयम सहायता समुहों से लेकर स्टार्ट अप्स और व्यापार के क्षेत्र में महिलाएं तीवर गती से आगे बढ़ रही है और समाज में अपनी हिस्सेदारी को मजबूत कर रही है यह करोडों महलाएं जितना वेल्यू क्रियेशन कर रही है और इसका अंदाज आपको इनकी केपिटल रिक्वार्मेंट से भी लगा सकते हैं नव वर्षों में इन सेल्फ हेल्फ गुरूप ने सवाच छे लाग करोड रूपिय का लोन लिया है यह महलाएं केवल छोटी एंटर्परिनर ही नहीं है बलकि यह ग्राउंड पर सक्षम रिसोर्ट पर्षन का काम भी कर रही है देश की आधी आबादी को आत्म निर्भर बनाने के लिए महिला ईहार्ट मोधी सरकार द्वारा शुरू किया गया महिला उद्यमियों को समर्पित ऐसा ओनलाइन मार्केटिंग प्लाटफोर्म है जिस पर आज 2.2 लाग से अधिक महिलाएं विक्रेता के रूप में पंजिक्रित हैं साथी मुद्रा योजना के द्वारा महिलाएं अपने बल पर उद्यमी बन रही है जहां बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ कन्या भून हत्या रोकने और बेटियों को शिक्षत बनाने की दिशा में बहुत बड़ा कदम है वहीं पीम आवास योजना के अंतरगत महिलाओं के नाम पर आवास उपलब्द कर आय जा रहा है पीम आवास योजना के जो तीन करोड से अधिक घर बने उनमें से अधिकाउस महिलाओं के ही नाम है आज इस ववस्ता से उन्हें कितना बड़ा सपोर्ट मिला पीम आवास ने महिलाओं को घरते आर्थिक फैस्टों में एक नई आवाज दी है मोदी सरकार ने तीन करोड घरीबों को घर दिये जिन में से 75 प्रतिशत महिलाओं को दिये गए प्रधान मंत्री उज्वला योजना के माध्यम से महिलाओं को धुएं से मुक्ति दिलाने के लिए नौ करोड से अधिक LPG कनेक्शन दिये गए है और स्वच्छ भारत मिशन के अंतरगत महिलाओं को खुले में शौच से मुक्ति दिलाने के लिए 11 करोड से अधिक शौचालेओं का निर्मान किया गया है ताकि महिलाओं को सम्मान और सुरक्षित जीवन मिले 80 करोड गरीमों को मिलने वाले खात्यान्म से भी सबसे बड़ी राहत महिलाओं को मिली मोदी सरकार द्वारा 11 करोड जलापूर्ती कनेक्शन और 50 करोड लाभार्थियों को स्वास्ति वीमा प्रदान करने से भी सबसे बड़ा लाब महिलाओं को मिला साधी मातरित्व अवकाश मात्रित्व लाब के तहट महिलाओं के लिए वेतन के साथ मात्रित्व अवकाश की अवधी 12 हफ़ते से बढ़ा कर 26 हफ़ते की गई है यही नहीं मोदी सरकार के आने के बाद सुरक्षा बलों में महिलाओं की हिस्तितारी लगातार बहतर की जा रही है डिफेंस में महिलाओं को स्थाई कमिशन देना हो या पहली बार आठिलरी रेजिमेंट में महिला आफसरों को शामिल करना हो सियाचिन ग्लेशर जैसे सबसे उचे युद्ध क्षेतर में महिला आफसर की धैनाती हो या सैनिक स्कूलों में बेटियों के दाखिले की पहल हो, ये सब इन नौ सालों में संभव हो पाया है I feel very happy and motivated as a woman चाहे वो रिक्षा हो या हवाईजाद, हर चीव लड़कियां चला रही है नारी का सम्मान, देश का सम्मान सेवा, सुशासन और गरीब कल्यान के नौ सालों में मोधी सरकार ने सुकन्या सम्रिधी योजना से लेकर वोकल पॉर लोकल तर ऐची कई योजनाओं के शुरवात की है जिनकी वजह से महिलाओं के जीवन में आ गई है खुशाली उनके सपनों को मिल गए है पंग और वो हो गई है आत्म निर्भरत आत्म निर्भरता, आत्म विश्वास और सामाजिक सक्रियता के साथ कदम से कदम बढ़ाते हुए कर्टव्यपत पर चलते हुए देश के सर्वांगीन विकास में हम महिलाएं पग पग पर साथ है ये हमारी गारंटी है जै हिन, जै भारत Empowering women, empowering communities and thus empowering a nation Kartavya Pat on either side, people kitted out in their warm winter woolens got up early in the morning, the day dawned a little foggy but now I think the warmth of the sun slowly warming the bones which were chilled in the morning, absolutely so January is a cold month in Delhi and once the parade begins we shall see faces light up more the sun climb higher and of course excitement will touch the sky people in their traditional attire special invitees from different parts of the country and here this is a splendid view of the forecourt of Rashtapati Bhavan the official residence of the President of India and the dome that crowns Rashtapati Bhavan one of the most distinctive features of the building this is the Jaipur column topped by the star of India and here ready to receive the Supreme Commander of the Armed Forces the President of India Srimati Draupadi Murmu who will arrive here in a short while from now Shri Mati Draupadi Murmu का भारत के पंद्रहवे राश्चुपती के रूप में निर्वाचन एक एतिहासिक छन है उनकी नियुक्ती देश के सामाजिक और राजनितिक परिद्रिश्य में एक महत्वपूर्ण और शक्तिशाली संदेश देती है हम सब जानती ही है श्रीमती Draupadi Murmu के पास एक लंबा और सफल राजनितिक करियर है साथ ही उनके पास प्रशासन और सम्वेधानिक मामलों का गहन ग्यान भी है देश्वासियों 75 गंतंत्र दिवस में कर्तवे पत पर मानिनिया शिमती Draupadi Murmu द्वारा परेड की सलामी लेना कोई मामूली घटना नहीं है ये राश्वी गौरव का च्छन है जो समानता के प्रती हमारे सम्वेधान के प्रतिबतिता को दर्शाती है भारती लोकतंत्र सम्वेधान, स्वतंत्र नाइपालिका, स्वतंत्र मीडिया और जवाब देश शासन पर टिका हुआ है भारत, एक राश्ट, एक उम्मी, यह इन सबसे बढ़कर 140 करोड आवादी के देश्प्रेन का ज़स्पा दुनिया के सबसे बड़े लोकतंत्र, भारत का स्वर्ण में मत्राय है, संघर्श शिशील और कर्मर, देश की प्रथम नागरेक, राश्ट्रपती द्रौकदी मुद्ध अपनी निजी जीवन की चुनौतियों को दरकिनार कर, राई सिनाहिल तक का उनका सफर, बेमिसाल संघर्श और अदम्य जज़बे की कहानी है अभाव में गुजरा बच्पन, युवाकाल का संघर्श, यक्तिकत जीवन के उतार चड़ाव, सारवजनिक जीवन की सादगी और बेदाग जवी यही है बहु आयामी प्रतिभा की धनी द्रौकदी मुर्मु का व्यक्तित्व उन्होंने जनता और समाज से जुड़कर लोगों के बीच एक अलग पहचान बनाई है साल 1989 में गुवनिश्वर के रमा देवी महिला कॉलिज से स्नातक करने वाली द्रौकदी मुर्मु ने अपने पेशिवर करियर की शुरवात ओड़िशा सरकार के सजाई विभाग में क्लर्क की नौकरी से की क्लर्क की नौकरी जोड़ने के बाद उन्होंने रायरंगपुर में एक शक्षप के तोर पर भी काम किया तो यह जाते क्या बना चाहते हो चनता के बीच वो देखते ही देखते लोग प्रिय होने लगी साल 1997 में द्रौपदी मुर्मू पहली बार रायरंगपुर नगर पंचायत में वौर्ड पार्शत बनी इसके बाद वो नगर पंचायत की उपाध्यक्षम ही बनाई गई फिर वो राजनीती में लगा तार आगे बढ़ती चली गई पहली बार सन 2000 में विधायक बनने के बाद द्रौपदी मुर्मू ने साल 2000 से 2004 तक नवीन पटनायक के मंत्री मंडल में स्वतंत्र प्रभार राज्य मंत्री के तौर पर भी काम किया द्रौपदी मुर्मू को ओडिशा में सर्वर श्रीष्ट विधायकों कुभिलने वाला पंडित नील कंठ दास पुरसकार से भी नवाजा गया द्रौपदी मुर्मू को साल 2015 में जारखंड का राज्यपाल बनाया गया मैं आपको कहना जाहूंगी यह के बड़ में ओडिशा के तो हूं लेकिन जारखंड के खुन मेरे शरीर में बहता इसलिए यह भी मेरा सोभा क्यों है कि मुझे इसी धर्टी का राज्यपाल बनाया गया है आज मैं यह अपने धर्टी का मेहमान वान के आपके साम्मूमें उ देश के प्रथम नागरिक के रूप में राश्ट्रपती मुर्मू देश के युवाओं में अटूट विश्वास रखती है और उनसे मात्रम्हूमी के प्रती समाज के उत्थान और राश्ट्र के निर्माण में योगदान देने के लिए बार-बार अहवान करती है राश्ट्रपती द्रापदी मुर्मू की जिन्दिगी पहले ही किसी प्रेणा दायक जीवन से कम नहीं है लेकिन इसमें और चार चांद लगाते हैं उनके कुछ साहसी कदम उन्होंने असम के तेजपुर एयर स्टेशन पर सुखोई फाइटर जेट में एक एतिहासिक उड़ान भरी एक सौटी फाइटर जेट में उड़ान भरने वाली वे तीसरी राश्ट्रपती है द्रौपदी मुर्मूद दुनिया के हर उस्त्री के लिए शक्ती और प्रेणा का स्वरूप हैं जो समाज की हर बड़ी से बड़ी चनौती का सामना करके खुद की दम पर अपनी पहचान बनाने का विश्वास रखती है के गंतंत्र दिवस हमारा राश्ट्य परव है धर्तविपत देशप्रेम के रंगों से दमक रहा है जहां कुछ देर के पश्चात देश की राष्टपती मानेनिया श्रीमती द्रौपदी मुर्मू और इस वर्ष के गनतंत दिवस के हमारे खास महमान फ्रांस के राष्टपती शी इमैनुवल मैकरों का आगमन होगा महमायमशी इमैनुवल मैकरों फ्रांस के पाँचवे गनराज्य के आठवे राष्टपती हैं उन्होंने देश को एक सक्षम नेत्रत्व प्रदान किया है युवा नेत्रत्व जिसने हर क्षित्र में आशातीत विकास किया है जन भागिदारी सुनिश्चित की है और सबसे खा Shri Emmanuel Macron और फ्रांस को एक अनुकरणी नेत्रत देने का सक्षम प्रयाज करते नजर आते हैं Friends, this year we are celebrating the 25th anniversary of the India-France strategic partnership. As was mentioned, India and France enjoy a special bond and as strategic partners we share a high degree of convergence on a range of regional and global issues. Some of you may recall that on July 2023, Prime Minister Modi was the guest of honour at the Bastille Day Parade held in Paris. Later in September, President Macron was our honoured guest for the Leaders' Summit in India for the G20. President Emmanuel Macron is the fifth head of state from France to be accorded the honour of being the chief guest at the Republic Day Parade and the sixth time that a French leader will attend the celebrations as chief guest since 1976. He has a close relationship with Prime Minister Modi and France has emerged as one of India's closest partners in Europe. We now would like to learn a little more about this year's Republic Day Parade. Chief guest, President Emmanuel Macron. France, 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 France भारत और फ्रांस के बीच संबंध परंपरागत रूप से घनिष्ट रहे हैं और पिछले कुछ वर्षों में माननिय प्रधान मंत्री नरींद्र मोदी और फ्रांस के माननिय राष्ट्रपती एमानुवल माखरों की अध्यक्षता में दोनों देशों के दशकों पुराने रिष्टे को एक नई उड़ जा मिली है फ्रांस की राष्ट्रपती एमानुवल माकरों 2017 में महज 49 वर्ष की आयू में फ्रांस के राष्ट्रपती बनी और साल 2022 में फ्रांस की जनता ने एक बार फिर उन्हें विशाल बहुमत से चुना फ्रांस के आमिया में जन में एमानुवल माकरों ने यूनिवर्सिते पाखी नौन तैर में फिलोसफी की पढ़ाई की और फिर फ्रांस के प्रदिश्थित एकॉल नास्योनाल दाद्मिनिस्थासियों में वरिष्थ सिवल सेवा के लिए प्रशिक्षन लिया राजनीती से पहले माकरों ने एक इन्वेस्मेंट बैंकर के रूप में काम किया और वित्यक शेत्र में उनके अनुभव ने उनकी राजनितिक करियर के लिए एक अनूठी प्रिष्थ भूमी प्रदान की अपने राजनितिक सफर की शुरुवात में माकरों ने विभिन मंत्रियों के सलाहकार के रूप में काम किया और फिर वर्ष 2012 में तदकालीन राष्ट्रपती फ्रांसुआ उलान ने माकरों को उप महासचिफ के रूप में नियुक्त किया इसके बाद वर्ष 2014 में मैकरों अर्थ विवस्था, उद्योग और डिजिटल मामलों के मंत्री बने और अपने इस कारिकाल में उन्होंने कई बिजनिस फ्रेंडली इनिशेटिव्स की शुरुवात की मैकरों के राजनीतिक यात्रा का सबसे बड़ा मूर तब आया जब उन्होंने साल 2014 में आमिया में एक नई पार्टी और माश की स्थापना की मैकरों के दल को वामपंथियों से लेकर केंद्रवादियों और केंद्र दक्षनपंथी राजनेताओं और दलों का समर्थन मिला जब हम अपना मूफ्मिन्ट देखते हैं तो मैं जानता हूँ कि हम सफल होंगे हाँ हम सफल होंगे फ्रांस और फ्रेंच लोगों को युनिफाइ करने में और स्विकार कराने में और फेर आया वो एतिहासिक पन जब मैकरों ने अपने प्रतिद्वन्वी माहीनला पैन को भारी बहमत से हराकर वर्ष 2017 का राश्ट्रपती चुनाव जीता प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी और फ्रांस की राश्ट्रपती एमानुल माकरों ने सदैव लोकतांत्रिक मूल्यू, मौलिक स्वतंत्रता और मानवाधिकार की प्रति प्रतिबधता जाहिर की है जो आश्वासंदीता है की बदलते वैश्विक परिद्रिश्य में दूनों देश अग्रेसर होने के लिए तयार है कर्देव यपत टय मेल Sea clinically pretty fine the Central Public Works Department The CPWD has played an instrumental role in this is the area opposite the saluting base all done up in flowers और बोल टोजग अज़ ने खुड़ एंगा वार्वजिज़ प्रोड़ एंट, इन्था फ्त वेश्ग जाव एडिए जब टोगत है। that history, tradition and ceremonial protocol all get context for this celebration, anchoring the present in a stability that was weathered many storms. Signal 1 Army Headquarters Signal Regiment, जो करतावे पत से लेकर राज़्ट ये समर्समारक तक कई किलो मीटर के क्षेत्र में संचार और थोनी का जिम्मा संभाले हैं, जिसमें पब्लिक एड्रेस सिस्टम और स्पीकर्स बहुत महतुपूर्ण यहां मौजूद दर्शकों के लिए. In fact, the exceptional quality of sound that you can hear, the covers करतावे पत has been arranged by the One Army Headquarters Signal Regiment under the command of Colonel Rajkumar Mishra. पाननिय राश्ट्रपती के आगमन पर राश्ट्रगान के समय 21 तोपों की सलामी, लेफ्टिनिन करनल विकास कुमार के नित्रित्तों में दी जाएगी, गन पोजिशन आफिसर हैं सूबेदार अनूप सिंग, शुबकारे से पहले अनुष्ठान भी पूरे किये जाते हैं, और जिन तोपों से ये सलामी दी जाएगी, उनका निर्मान भारत में ही किया गया है. कि अजिए अनुष्ठान भी जाएगी, कर पूरे समन्वे के साथ काम करती हैं, और फिर इस विशाल और भवे समारो का खुबसूरत आयोजन होता है, इधर दूरदर्शन ने आप तक उत्तम प्रसारण पहुंचाने के लिए कैसे कैसे इंतजाम किये हैं, आईए देखते हैं. देश के झाल को प्रहते हैं, भी जाएगी, चाल को जाएगी, आईए लिसक्वाहा हुआ है, झाल को चाल को मतायतों के झाल एंभना है, प्रीकाम के इंततता।, आजए पहुआ है।, आजए आएगी, इस दोजए ओवे पहुआ हैं, झाल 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 करताव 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 करता है वे लाह प्लेंज रॉज्चे लेक उन्वार多कों पास्थाब GPA प्लेदन we अन्या偉 प्लेख से फाै उन्वार्द। है। गन्ह Baoṣiब शічबनानना खर्माड लोग्टिस के इमार्यूटिबस्स छेद सब्सक्राइब में एक्षियूञ्यूचिट स्वह स्ब्सक्र शाहरा कि इस धे सहनतारीति उिडिकर्ण टेनीनैंड, कि उिप्स्ट्छाइ्ट train के इसी शर्माटब किनी थारीकर है इसक्रेञ जग्च्रवी ओन एक्रवय और च्थेश कियो जोह नहीं, बटाई परेड चिनषी कि अजिए इह प्राइद कि आजिए फिरल जाने इपन अधिए्षिय विर नहीं होरे जाने हैं विर जञे ट्रिय, आज़ कि रहे. he places a wreath of remembrance on behalf of the nation. The National War Memorial, representing the gratitude of a nation to its armed forces, this memorial strengthens the sense of belonging, high moral values, sacrifice and national pride in our citizens. राष्टिये समर्समारक हमें उन बहादूर सैनकों के अप्रतिम शौरे असाधारन वीरता और सर्वोच बलिदान की याद दिलाता है जिनोंने मात्र भूमी की रक्षा के लिए हस्ते हस्ते अपने प्राण न्योचावर कर दिये थे कुछी समय के बाद यहां मानेनिये प्रधान मंत्री शी नरेंद्र मोधी का अगमन होगा और वे कृतक गिराष्ट की ओर से अमर्शहीदों को शद्धा सुमन अर्पित करेंगे राश्ट्री समर्शमारक पर चार चक्र बनाए गए हैं जिसमें आजादी के बाद भारती सेना की भागिदारी वाले छे युद्धक अभियानों की भी जानकारी दी गई है अमर्चक्र पर 15.5 मीटर उचा समारक स्तम है जिसमें अमर जवान जोती प्रजवलित है परमवीर चक्र से सम्मानित सभी 21 अमर बलिदानियों को विशेश सम्मान दिया गया है राश्टी समर समारक पर और सभी परमवीर चक्र विजेताओं की यहां कान से प्रतिमाये लगाई गई है देश आज हुन्हें नमन कर रहा है पर गई। लग्णे के अ targeted क्रिदाघ के शरव निफ्तार विशेनी किन ऑले कि भाई impressions आई जिए सम्मानि सम्मानिस कि कि ओuş च dwarf चोडंवीर बंभे गई अफ़ weakerा क्रोंवीर चांत कर इन Nah way रहन है आप्स टेकन भी इप्सेट बशिशिए इंवाफ दूर्धशन, वान अटॉट इंड्यागत, अजग दोन्ट इंट वांवड दॉटॉटॉ ते यह वालों ते जाएविस्क अधिए। विदनल दॉटॉटॉ वर वर वालों तर्गे दॉटॉटॉटॉ we and here at the National War Memorial there is an internet services card comprising one officer and 21 inner guards seven from each service along with six be около ice two from each service under the command of major Indrajith such an in fact when the Prime Minister will arrive here this guard is in attendance for the wreath laying ceremony and here to welcome the Prime Minister here we have the Prime Minister's Khaaket going down Kartavyapath and standing there ready to receive him we have the Raksha Mantri Shri Rajnath Singh the Chief of Defence Staff General Alain Chauhan Raksha Raj Mantri Shri Ajay Bhat Chief of Army Staff General Manoj Pandey Chief of Naval Staff Admiral Radha Krishnan Hari Kumar and the Chief of Air Staff Air Chief Marshal Vivek Ram Chaudhuri India Gate and Major Dhyanchan National Stadium to be within the region Raskha Mantri Sikha Mantri and this is the Raskha Mantri Raskha Mantri Sikha Mantri शहीर जवानों को शद्धांजली अर्पित करेंगे उनका आगमन हो रहा है राश्ट्रे समर समारक पर आज के भारत का एक और तीर्थ है राश्ट्रे समर समारक ये समारक अपने वीर शहीदों के लिए राश्ट्र की कृटग्यता का प्रतीक है शुरध्धा और गौरव इन भावों का संगम है राश्ट्रे समर समारक प्रधान मंत्री की अगवानी के लिए रक्षा मंत्री शुरी राजना सिंग समर समारक पर आगमन देश के मानुनिय प्रधान मंत्री श्री नरेंडर मोदी का रक्षा मंत्री रक्षा राज्य मंत्री रक्षा सच्व और तीनो सेनाओं के अध्यक्षण से मिलते हुए और राश्टे समर समारक की ओर ठीरे ठीरे रस्थान करते हुए माननीय प्रधान मंत्री किया किव성 इस्टार करिओ।क जिर उन्हेजी क मैने घकृद कियाiva कि पहते हों भी में जर हों najsa। किया कि बनले मे कि अटेझ खूब खालॉविर तका जर एमजे कि बैस बालक! कि और रंप में इस वालकी इस्ट लोही क्यों मम大 ओर ga देड ने थाया च्योंन। देही जुवरती हो प्हारे अवटीछ कि व NEW पन्हाफ प्हाफ आपा यस्पथा जेह बीप स्टा थी प्रमीजर जा लीम कि उनखे रेंग Safe में увеличितो अ मौ ihan माॉ्या भी जञे रेंपसया जटे एह रिव फैन एमोरißt야지 इस्टींगी प्रफ एफ निए जग सिवाएंगा इसे आए बेख लिए इससे प्रफिफ प्रफिए इससे हो जाया उिक रिंट इंड जख्री एवच्छ वी जग्याम लाग्न अवन जगा इसे निए उनुट है। and integrity came first, always and every time. सिर्ट सिर्ट नको जार जार Maintenant जार मुद्ग्ट जार झज्य कर गएा एम हर उसक्षा cris अजस नचस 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 कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो झाल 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 और परेट कमांडर के ठीक पीछे अपने वाहन पर सवार परेट के दुध्य कमान 2IC मेजर जनरल सुमित महता मेजर जनरल महता को जून 1992 में कमिशन प्राप्थ हुआ राष्टे रक्षा अकादमी खळग वासला और भारती सेन्य अकादमी देहरादून के पूर्व छात्र मेजर जनरल सुमित महता उन्हें सिना कमांडरों और सिना ध्यक्ष प्रश्चस्ती पत्रों से सम्मानित किया जा चुका है सन 2010 में भारती राष्ट्रपती द्वारा विशिष्ट सेवा पदक से सम्मानित किया जा चुका है परेट के 2IC मेजर जनरल सुमित महता करता वे पत्पर अब वो परमवीर वो युथा जिनोंने बाजी पलट दी दुश्मन को नाकों चने चबा दिये मौत से आखों में आखें डाल कर जूझे और वीरता की कहानिया बन गए स्वागत कीजिए परमवीर चक्र और अशोक चक्र से सम्मानित वीरों का परमवीर चक्र से सम्मानित सुवेदा मेजर ओनरेरी काप्टन योगेंद्र सींग यादव और सुवेदार मेजर संजय कुमार और इनके वाहन के ठीक पीछे अशोक चक्र से सम्मानित मेजर जनरल सीए पिछावाला सेवा निवरित लेटिनन करनल जसराम सिंग और करनल डी श्रीराम कुमार परमवीर चक्र युद्ध के समय असाधारन वीरता के लिए और अशोक चक्र युद्ध के सिवा जान की बाजी लगाने वाले वीरों को प्रदान किया जाता है और यूद्ध का रावन अजात्य गन्वर्ण पिर्ण क का लिए है अवर्श स्पाथ है and band from France the band is music of the French foreign legion the French foreign legion music band led by Captain Kourda comprising 30 musicians playing the legion's anthem called La Boudin and close behind them we have the second foreign infantry regiment the marching contingent comprising 90 legionnaires led by Captain Noel the legionnaires where the famous white cap which can be worn only by legionnaires who have successfully been through four months of selection tests and the best legionnaires get promoted and wear the black cap you can see in the first row in fact in last July Indian troops and aircraft paraded in Paris for the 2023 Bastille Day and they are now participating here the French troops and aircraft and we can hear the roar we will shortly see a very special formation of the French airspace force symbolizing the strength of the Indo-French relationship and honoring the presence of our chief guest here today we could our skies today marking the Republic Day celebrations in India the air bus was captained by commandant Pagniak Roma and is quoting him in the refiles were Captain Gracia Antoine and Captain Chris or Jewel going past the saluting base the first army contingent leading the mechanized column is that of the 61 cavalry led by Major Yashdeep Ahlavat raised in 1953 the 61 cavalry is the only serving active horse cavalry regiment in the world the motto of the regiment Ashwa Shakti Yashobal meaning horse power is forever supreme this regiment has the unique distinction of leading the last recorded cavalry charge in history when it took on the turks at the battle of Haifa on the 23rd of September 1918 and this day is today celebrated as its battle on a day or Haifa day the करता है दुश्मन पर रक्षा करता है देश की सिमाओं के लेजमेंट का आदर्श वाके करम शौर्य विजय भारत की उन्नत सामरिक शक्ति का प्रदर्शन करत विपत पर देश का 75 अर्वां गणतंत्र दिवस्समारोग ती-90 भीश्म रात के समय भी दुश्मन पर प्रहार करने में सक्षम है और इसके ठीक पीछे है नाग मिसाइल सिस्टम अगड़ी तुकली मेकनाइजड इन्फेंट्री रेजिमेंट के नाग मिसाइल सिस्टम की है जिसका नेत्रत्व 17 मेकनाइजड इन्फेंट्री रेजिमेंट के कैप्टन अब है पंडित कर रहे हैं नाग मिसाइल करियर अतरिक्त पहियों वाला एक विस्तारित लाइसेंस नेर्विट बीमपी टू है जिससे भारत में सारत नाम दिया गया है इसमें कुल बारा मिसाइल्स हैं जिसमें छे रेडी टू फायर मोड में रहती हैं और छे स्टोरेज में बारती सेनाओ के सर्वुच कमांडर देश की राष्टपती मानेनिया शिमती द्रौपती मुर्भू को स्मार्ट सैलिट कैप्टन अभे पंडित द्वारा नाग मिसाइल सिस्टम के ठीक पीछे है बीमपी टू बाई टू के नेत्रत 23 गार्ड के लेफटेनन्ट शिवम सिंग कर रहे हैं अरतनाम का आईसीवी बीमपी टू शक्तिशाली आयुध युक्त अक्त्याधुनिक और रात्री युद्ध क्षमता वाला एक उच्च गतिशीलता वाला इन्फेंट्री कॉमबेट वीकल है राद में चार किलोमेटर तक की दूरी में किसी भी अग्याद दुश्मन को नश्ट करने की इसकी क्षमता है युद्धोश गरूड का हूँ बोल प्यारे BMP 2x2K का आदर शबाग के पहला हमेशा पहला the IcVBMP2 going past the saluting days and we have the next detachment comprising six modern выпуск specialist vehicles that include quick reaction force vehicles heavy and medium a light specialist vehicle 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 mounted infantry mortar system, all-terrain vehicle and a specialist mobility vehicle these are new generation vehicles under the Atma Nirbhar initiative of the government these vehicles can be used in the desert and mountainous regions and snowy areas to transport troops and the specialty of these vehicles is their suspension which is really flexible giving it excellent maneuverability the detachment led by Major Tufan Singh Chauhan of five Rajput lieutenant-colonel one my copy phone and captain armandeep singh ojla specialized vehicles of the Indian Army that provide them support on the ground the crowds here all agog with excitement because they are seeing these vehicles for their first time a perfect opportunity for the Indian army to share glimpses of the equipment that they have at their disposal behind the all-terrain vehicles we have the pinaka of the regiment of artillery led by lieutenant Priyanka Savda the pinaka multi-barrel rocket launcher system is an indigenously designed developed and manufactured medium-range all-weather free-flight artillery rocket system fully automated this offensive weapons system with each launcher boasting of 12 rockets developed by the DRDO pinaka is a vital component of the offensive operations of the artillery Sarvatra is that oh Iqbal their motto everywhere with honor and glory receiving a round of applause from the assembled guests we now have swathe the weapon locating radar system led by lieutenant deeply Rana of the regiment of artillery developed again by the DRDO and Bharat Electronics this is a highly mobile radar system designed for automatic first-round detection the counter battery radar is designed to detect and track incoming artillery and rocket fire to determine the point of origin for counter battery fire weapon locating radar system swathe the president acknowledging their salutes as we now have the Sarvatra mobile bridging system of the Corps of Engineers led by captain Suman Singh of nine rapid engineer regiment a made in India specialized equipment for bridging over dry and wet gaps of terrain it can span a minimum of 15 meters in a single span and a maximum of 75 meters in multi span the lone helicopter rather three helicopters in Vic formation as they move forward and we have the mechanized column of the Indian Army on the ground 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 this on the ground this this analysis प्रदर्शन करता वे पत्पर प्रदर्शन करते हैं इन सकत्राइए ट्रदर्शन करते हैं झाल अर्दर्वार्शन करते हैं का फ्रीजाने आनिएश प्रीज ट्रीचनिट स्यंकिन प्रीच कि एड़ प्रीटाइटों तिल्म प्रीज्टे एडिल इडिय टार्गाइब्स टूज्डेंट आयों एडिक月ज्ज लिकॉट थे कॉट्टिस अंभल तर्ट falar cruise missiles the motto of the core of the army air defense is akash a shot room so the audience now feeling the warmth of the Sun and of course the excitement levels are going to build up so we have flowers and we have colors सもしiembre of different people from different parts of the country, all adding to diversity, variety and beauty. It takes a lot of spirit and a huge leap of faith to get up early in the morning and arrive here to witness the Parade, but definitely well worth it for each and every person who has made it a point to attend we shared with you do dershin specially placed cameras giving you views bird's-eye views and our jimmy-jip views and of course close-ups catching the mood and the morale of the place special invitees special dignitaries from all across and in an effort to make it more inclusive these special guests have prominently seated on either side of kata vipa and of course right across the prime minister's enclosure representatives of vibrant villages are also among the special guests and this is a program aimed at complete inclusivity and taking growth right to the grassroots meanwhile here on kata vipa marching boots military music all continue and approaching the saluted base we have the madras regiment mechanized columns ke baad abari hai marching contingent ki karthavipat pari ye dasta hai madras regiment netadv major jerry blaze kar rahi ha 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 I am मद्रास रेजिमेंट भारती ये सेना की सबसे पुरानी इंफेंट्री रेजिमेंट है जिसकी उत्पत्री वर्ष सत्रह सो पचास में भी थी 1962 का चीनी आकरवान हो 1947 और तालिस का भारत पाकस्तान युद्ध हो 1965 और 75 की लडाईयां हर जगा वीरता के नए अध्याय लिखे हैं मद्रास रेजिमेंट के जवानों ने अधर्श वाक्य स्वधर्में दिधनाम श्रेयां अपना करते हैं मरना गौरफ की पाहत इसके ठीक पीछे गड़वाल राइफल्स रेजिमेंटल सेंटर अठावन गूर्खा ट्रेनिंग सेंटर और हुंतालीस गूर्खा ट्रेनिंग सेंटर का संयुक्त बैंड दस्ता 75 संगीत कार इसमें शामिल और बैंड दस्ते के ठीक पीछे आ रहा है ग्रेनेडेर्स का मार्चिंग कंटिजेंट आकर्शक वेश भूशा से सुरक्ष सुसच्जित होती है ग्रेनेडेर्स का ये दस्ता जिसका नित्त्व 13 ग्रेनेडेर्स बैटेलियन के कैप्टन अनुच कुमार धारिवाल कर रहे हैं रेजिमेंट का आदर्श वाक्य नाम नमक निशान युद्ध गोश सर्वदा शक्तिशालियन युद्ध क्षेत्र में उत्कृष्ट प्रदर्शन खासियत है ग्रेनेडेर्स की लाजाराम चंडर की जया प्रश इस जांधार्श वाद नब्स बैस बालेखेत्र तर्श वादेन शुद्ध नेट्बाव लेड़ा राजवथान भान वत्म बैस्वाद्स बश्वार्श की बालेखेशनगे, लेद्वार्श थने, लेटे लेट्स लुद्धिन संयम चोदर 20 बार्ज बार्च अर्श ऑटत्री इंड़ इंड्लिओन catching limit थार्थबून आप अबेंडила हम a के रेकार्थ इंड्सन करंगे भीन सhट्ति walos Miche hysteral isn't the distinction of winning 10 अजिनम्ना अवर्च बार्थ इस्क मिद्त फ्रूम इंडर्श यूनियर चेंड़ य्डिट्रू और था अव्यबराइब इसके लिए भाहिए व्याम निएक्ट में अएंड ऑप लिए्या रुड़ाइटिरेंटर बीजितवाइवन इसके लिए लाएट इनदेटर बार्ट करदेजी थाप और चंदनविष्ड़ ऑफ ऑटी थाबड़ अ काथिंट अ गूछन ट्रिट अ मुड़ी थाप इंड ये यंडिया निर जाब और एंडिवाड़ इंडियों इन वें अड़ जैल में सुर्फट इन अटेल्ट वेड़ार इन इन हुड्यों इन इन ट्ती कुट प्रवाराती करिके करें पहुता है विते झार राविकेष दिते केुछ mustharpके विते को संध्या तोग कर देना कर दूए कर फ्रैपницंग को करें 화 bbleira' में इक एक पर फिर प्रफ़ पर एक पार्फ पर एक पॉस। अ भी प्राफी तुम्च्छी तूम्ची टूम्ची जा इस तो फूद़ दूटूब्यस तुम्चीज था लुड़ार युड़ा टूवनुची उन एक बीए इनेशन बीए नारी शक्ति की धूम के बाद तव्य पतफर सिक रेजिमेंट की टुकडी सलामी मच के सामने मेजर सरब जीत सिंग की कमान में स्वतन्तुता के बाद ये रेजिमेंट भारते सेना की सभी कारवाईयों में सबसे आगे रही है जुस्त कदमों से आगे पौछते हुए कंदे से कंदे और कदम से कदम मिले हुए कई सम्मान प्राप्थ ये वेजिमेंट जिसका आदर्श वाक्ये निश्चैकर अपनी जीत करो और युद्ध घोश गोले सोनेहाल सत श्रियाखा सारे जहां से अच्छा की धुन लेकर AAD कॉलेज और सेंटर जोगरा रेजिमेंटल सेंटर और AAC सेंटर नौर्थ का सेयूत बैंड तस्ता और कमान सम्हाली है सुविदार M. राजेश ने उनके साथ सुविदार मोदी नाल और नैप सुविदार बराबेंदर सिंग 72 बैंड वादक इस दस्ते में कुमान रेजिमेंट का ये दस्ता कैप्टन चिनमे शेकर तपस्वी नित्रत्य करते हुए रेजिमेंट का 200 वर्षों का सम्रुद इतिहास है रेजिमेंट को पहला परमवीर चक्र प्राप्त करने का संबान भी प्राप्त है रेजिमेंट का अदर्श वाक्य पराक्रमों विजयते युद्धोश कालिका माता की जय है प्राप्त करुब पार से प्रस गिर선वी के इते उनीजनीन के व्रियव और के तव तक स्पर्णीfarमों गैस सब्सके मेंटिट प्रिविलिए पर्लिव पीन्याजटह cassette and they have not only proved their prowess in battle but also utilized their military and technical skills in the development of our nation going past the saluting base behind them the combined band of the Monata light regiment center and the chart regimental center along with the AOC Center comprising 72 musicians led by Subhidana Ajay Kumar in tune through following the band we have marching forward for the first time ever on Karsavya path and all women contingent of the Armed Forces medical services led by major Shishti Kullar with Captain Amba Samanth from the Army Dental Corps Surgeon Lieutenant Kanchena from the Indian Navy and flight Lieutenant Divya Priya from the Indian Air Force followed by 144 officers of the military nursing service strength discipline the dedication of women officers and unwavering commitment and it is a part of the bandmaster chief petty officer second class M Anthony Raj kar rhe is a मार्दी नौसेना का विश्व विख्यात ब्रास बैंड दस्ता असी बैंड वादक जिसमें शामिल है नौसेना ब्रास बैंड के ठीक पीछे है नौसेना का मार्चिंग कंटिंजेंट 144 युवा नौसेनकों की ये टुकली जिसमें महिला और पुरुष दोनों ही शामिल है नेत्रत्व लेफटेनेंट कज्वल एम कर रहे हैं लेफटेनेंट मुदिता गोयल लेफटेनेंट शरवानी सुप्रिया और लेफटेनेंट दिविका एच प्लाटून कमांडर्स के तौर पर दस्ते में शामिल उपस्ते जन्समु आलादित रोमान्चित गौर्वानवित और ये है सलामी मंच के सामने पहुश्टी हुई भारती नौसेना की जहाकी जिसमें दो महतपून वेशेयों को दर्शाया गया है पहला है नारी शक्ती भारती नौसेना में महिलाओं की सभी भूमिकाओं और सभी रैंक्स में प्रवेश हो रहा है उनका और उनका स्वागत किया जा रहा है जहाकी के कमांडर है लेफटेन कमांडर भोपे जुई मिलिंद और लेफटेन कमांडर निशीत के एस स्वादेशी करन के माध्यम से महासागरों में समुद्री शक्ति को भी इस जाकी में दर्शाया गया है a special tableau that acknowledges the contributions made by veterans in nation building in front of the saluting base now it showcases their continued commitment in a variety of ways to building the country and sharing the responsibility of national security a salute to the indomitable spirit their inspirational growth and sustained consistent and invaluable contributions now the youngest of the armed forces the Indian Air Force a band led by sergeant C.A. Daniel playing the tune sound barrier quick march and that is the BAS formation three MiG-29 aircraft flying past in big formation led by group captain Manoj Bhargav, Wing Commander Anup Miland Kargari and Wing Commander Ankit Bhatia as we have the Indian Air Force band going past the saluting base we've got the marching contingent just behind them comprising 144 airmen and four officers in a box formation led by squadron leader Rashmi Thakur, squadron leader Sumita Yadav, squadron leader Pratiti Anualia and Flight Lieutenant Kirti Rohil incidentally Sumita Yadav had participated in the Bastille Day parade as well bringing up the rear of the Air Force contingent is the tableau with the theme Bharatiya Vayusena, Saksham, Sashakt, Atmanirbhar, potent powerful and self-reliant a rotating globe on the tableau highlights the Air Force's expanded reach you've got the transport aircraft the C-295 flown by two women aircrew in the cockpit the middle portion has the Tejas and the Sukhoi 30 you've got flight Lieutenant Ananya Sharma and Flying Officer Asma Sheik also present on the tableau in full flying gear the gender inclusive approach of the Indian Air Force for a record of the D.R.D.O. Kee Chaki just my Raksha mein Aadnirbhartha ke liye Prayas Rath is Sengathan mein Mahilao ke Prayas aurunki phagidari kudar shaya gaya hai Nittritu kar rahi hai is Jaki ka Sunita Devi Jena एक बहुती प्रतिवाशाली वैग्यानिक और Guided Missiles की विशेशग्य है इन्होंने Liquid Technology का विकास किया है स्वदेशी जाकी में DR.D.O. में महिलाओं की भागिदारी को भूमी, वायू, समुद्र और साइबर अंतरिक्ष में दिखाये गया है जाकी में कई की मिसाइल प्रणालियों को भी देखा जा सकता है भारत की सैने शक्ति और भारत की निर्मान में महिलाओं का योगदान रिखांकित होता हुआ भारती तटरक शकबल का बैंड उत्तमा दिकारी मुजिशन पापनूर जी बावू की कमान में सलामी मंच के सामने से गुजरता हुआ घुचने पाइंड तटरक शकबल की ठीक पीछे बारती तटरक शकबल का मार्चिंग दस्ता हमारे समुद्रों के प्रहरी दस्तेगा नित्रतों कर रही हैं साहिक अससिसितंट चुनौती श्रमा और तीन अधिकारी असिसटंट कमदान पुरिया देह्या। असिस्टं कमदान हार्दिक और असिस्टं कमदान प्लवी। बल्क अधर अदर्श वाक्य है वयम रक्षामा की प्रिटेक्ट। इस बलने अपनी स्थापना के बाद से 11,516 लोगों की जाने बचाई हैं, यानि हर दूप से दिन एक जीवाद। A change of color now, going past the saluting bass, again for the first time on Kartavya Pat, the BSF Mahila Brass Band, under the command of Sub-Inspector Shweta Singh. The band is playing the tune, भारत के जवान. Following the band, marching smartly past the saluting bass, we have the women contingent of the Border Security Force, consisting of 144 Mahila Praharis, led by Assistant Commandant Monica Lakra. The BSF opened its doors to the Mahila Officers in 2013, and three years later again in 2016, women became an integral part of all ranks of the Border Security Force. And this is women power, and this is women empowerment. Approaching the saluting bass, in vibrant Nehariya turbans, adorned with saffron hackles and sparkling band instruments, playing the spirited tune of Amar Senani, the CISF's women band, led by Constable Kashyap Monica Narendra. Marching with the beat, with the rhythm. The CISF women marching contingent, led by Assistant Commandant Tanmay Mohanty, going past the saluting bass. The motto, protection and security. Sunshine, spread across Kartabiyapat today. The को अपने पहले महिला बैंट दस्ते की स्थापना का शेयर भी जाता है इस महिला बैंट दस्ते में सो उत्साही महिला सेनानी शामिर कर्टव पत रोमांच से सराबो CRPF का महिला मार्चिंग दस्ता अब सलामी मंच के सामने पीस कीपर्स अब कनेशन के नाम से जाना जाता है नेतनत्र कर रही है 234 की बटालियन विशाका पंट्टम की असेस्टिंट कमांडन्ट मेगा नायर आकचक परिधान अनुशासन देश के प्रति समर्पन कर्टव परांटा असाधरन वीर्दा यह भरती सशस्तवलों की खाथियत अब आ रहे हैं हिम्वी भरत तिबद सीमा पुलिस का बैंट कर्ण प्रिय धुने बजाता हुआ आगे बढ़ रहा है कॉंस्टेबल अंबिका पाटिल के नेतरित्व में यह हैं हिम्वी रांगनाएं सारे जहां से अच्छा की धुन पर मार्च करते हुए और यह भरत तिबद सीमा पुलिस का महिला मार्चिंग कंटिजेंट नेतरित्व असिस्टन कमांडन्ट मोनिया शर्मा कर रही है इस गवरवशाली टुक्री में तीन अधीनस्थ अधिकारी और 144 अन्य रैंक शामिल है भारत तिबद सीमा पुलिस के बहादुर सैनिक हिम्वीर के नाम से जाने जाते हैं जो लद्डाक से अरोनाचल प्रदेश तक की सीमाओं की रक्षा करते हैं अर्चरा अच्छरा अबड़ा करते हैं इंक्रीस प्रद सिमा बल्ड बंड वे में ऑष्ट प्रदेश पर शास्त्र सेमा बल्ड बंड न इन्सपेंड़ जाड़ा ख्षपरा है सीने में अध्र्ड ट्रही हदेलियों पे जान श्थल्सिए अधिए तुन As the Defense Minister, Prime Minister and President Macron watch this special service bureau that was set up in 1963 with the aim to strengthen the lost self-confidence of the people after the India-China war The SSP contingent now Deputy Commandant Nancy Singler leading this force in addition to guarding the Indo-Nepal and Indo-Bhutan borders, playing an important role in the Naxal-affected states of Chhattisgarh, Jharkand and Bihar. The motto of the Sushastra Sima Pal, service, security and brotherhood. And now warming the hearts of the people of Delhi, the contingent from the Delhi police. The Delhi police band, for the first time on the parade, being led by women, bandmaster, sub-inspector, Ruyangunyo Kensei, playing the Delhi police song. Just behind the band, the Delhi police marching contingent, which is a 15-time winner of the best marching contingent of the Republic Day Parade. This time it is an all-women affair. Additional Deputy Commissioner of Police, Shweta Sugatan, leading the smartly red-saffa-clad women officers down Kartavya Pat to the tune of the Delhi police song. It is indeed thrilling to know that the Delhi police have been participating in Republic Day Parade since 1950. And coming now on to the saluting base, the regal camels of the BSF, the ships of the desert. Prigestan, Prigestan के जहाज का स्वागत कीजिये, कर्तव्य पत्ष पर, सीमा सुरक्षा भल का उूट तस्ता, डिप्टी खमदान्त, मनोर सिंग खीची की कमान में, आकर्शक्त, सजेत, हजे उन्टों पर, BSF के जवान, गनतंत्र दिवस परेड में तुसी बार, महिला उूट सवार भागे रही है, ताजिस्तान के ठार लेकिस्तान, और कच्छ के रण के दुर्गम इलाखे में, तैराथ बल्के जवानों के परोसमन साथी है, ये उूट, BSF का आदर्श बाक्य है, जीवन परियंग कर्तब है, बहुत ही आगर्शक, ये उूट दस्ता जिसकी बीट्वेटी शिकर सम्मेलन के दौरान देशी प्रदिमिजियों ने बहुत वशन साहरी थी है, और इनके ठीप पीछे, BSF का पूट बैंड, बैंड मास्टर, सब इंस्पेक्टर, अमल चट्टो पाधियाए की कमान में, 25 बैंड बादों का ये दल और थुन बजा रहा है, हम हैं सीमा सुरक्षा भल, बहादुनों का दल. कलो में विट खालर, कलो में विट ग्रेस, कलो में विट उनिकने स्थाज्वर्ण, कॉलिंग आउट तो ओल वोग पास्ट, कर दो हैं विटू उनिकने स्थाज से नहीं। की उनिकने सीमेशः कर से लगए विटषब शॉर्ण टीजर, की उनिकने स्थाज़िए हैं वándहे हैं, दोैं सीमेशने हैं तो्यर विट्टै। प्रमalarेत भ्रेस्च प्रेस्टू प्रेनिकार्म, के बांट थे राके प्रफ़्टी इस स्वार्व ठार्ज फिर्ट अविर्टा जे से अरिब। नियर अर्फ़िट में और सीजिए उन्या पूनिय पुनरी कैन्मा लुफट्ट्ट जाए हुआ था टौनियम पूनराप and now the NCC Girls Combined Band this is an all-girl representation this year and the Combined Band of the NCC Girls Virla Balikavitya Pete Milani the NCC Girls Northeastern Region is being led by Senior Under Officer Yashavika Gaur and Ankita Sharma the tune, Yes, Sare Jahan Se Achha and the NCC Girls Marching Contingent the Tri-Service Contingent all-girl band contingent of the NCC followed by the second NCC Girls Marching Contingent led by Senior Under Officer Tanu Tevathia 148 cadets in perfect harmony in perfect discipline synchronicity at its peak NCC cadets के बाद कर्तव विपत पर अब भारी है राश्ट्री सेवा यूदिना के मार्चिंग दस्ते की जिसे NSS के नाम से जाना जाता है दो सो महिला स्वेम से इसमें शामिल पर अजिए पर गए नेसे के इस दस्ने का अंधेर तक्रती कर रही हैं गुआटी चित्री निदेशाले सिक्किम की रेजिन अटमा जुवा भारत शशक्त भारत विकसित भारत जैसे अभयान अंतराश्ट्री योग दिवस हर घर तिरंगा जैसे अभयान देश प्रेम को और्थ परोध करने वाले अभयानों राश्ट्री सेवया यौजना की एहम भ मास पाइप एंड ड्रम बैंड का संयूक्त बैंड दस्ता 120 वारकों का ये दल है नेत्रत विहार रेजिमेंटल सेंटर के सुवेदार मेजर कुमार राजकुमार राम और एमसी सेंटर और स्कूल के मेजर राजेंदर सिंग समाल रहे हैं ये दस्ता दौन बजा रहा है पहालो की रानी बीटिफ़लेट जीपस बिंग इनटीन चिल्रम इवन और सिर्फ एंड प्रम बैंसे कि रहे हैं इन चिल्ट्रों वह उन शर्चिपटिय और आपस्ट इनापके जाए कि अज़ा फिंचे अजिवेश्या अचेवला ना बेशारी घेस्मों इन बेह बेवरी और तुह मैंने वह जान इंटेष पिलेपरी कोजिए प्रिफें सिर्वामने कोजिए और इंट सेव पूल्सी कि कि बार्थ गुली देल दिछोफ दो सेमी आजे रवार्व पस्क कि मिन इन वह स्थ्टीर केय। एंग्रव आसे जिन्ट्रफ टो स sitten झूल्डिंश और प्लिघ्रिम्हा जो जङesse wszystkie श्रिय्ट पुआशे प्रिर्टीय में रूड़ प्रॉश इसाह में। पुझाली प्रफ अच्जारे भूबर्टीय में गुझाली गुझाली चैजना भूब मेश्टा प्रफॉवारे नित मतारी वत्ताओ जुवारे विविध पारफ बुब करनेक्छाडिय। The largest of seven sisters of the northeast, Arunachal Pradesh, literally means the land of dawn-lit mountains. Burdened valleys, pristine water bodies and rich heritage all make it untouched, unseen, unbelievably must-visit place on earth. आदे एंगार जै आदेगार आपकें लाए तूं तूंगार जा जा चिल एंगार जादा जा वी नादा चूंगार From Arunachal, we move to the State of Haryana and the Government-Run Programme called Mera Parivaar, Meri Pehchan which attempts to provide the benefits of Government-Run Schemes to eligible families by using technology and connecting with every family in the State. data collected and updated by the government helps empowering the residents easily digitally be it procuring ration agricultural subsidies scholarships or pensions haryana से चलते हैं एक बार फिर पूर्वोत्तर की ओर बारी है मनिपुर की मनिपुर राजिकी जहांकी थंबल गी लांगला लोटस त्रेट्स विशेवस्तु पर आधारित मनिपुर का इमा के थिल 500 साल पुराना बाजार दुनिया का एक बात्र बाजार जो महिलाओं द्वारा संचाली थे मनिपुर देश में महिला सशक्ति करण का अनुकरणिय मॉडल पेश करता है और विक्सित भारत के रूप में भारत के विकास का मार्ग प्रशस्त करता नजर आता है मनिपुर से मध्य भारत यानि मध्य प्रदेश की जहांकी का क्रम आत नर्भर नारी विकास का मूल मंत्र पर केंद्रित मानिय प्रधान मंत्रीशी नरेंद्र मोदी और गनतत दिवस समारो के खास महमान फ्रांस के राष्टपत्रीशी इमैनुवल मैकरो मध्य प्रदेश की इन बेटियों पर पूरे देश को मान है सूर की तरहा चबक रहा लहरे अबनी का नाम है दुर्गाबाई की तलाने भारत की शोभा बढ़ाई है चंदेरे के रेशमने दुनिया मे कीरती पाई है विक्सित सक्षम सशक्त सम्रत हमारा की तरहा आप लोग बढ़्य प्रदेश विक्सित भारत इस्ते रिच अदिक्राफ्ट औन है अन्लूम सेक्टर बार्देश की तरहा बढ़ाई है विच बीन गल्ली रेक नाइज ब्ली रेक्निए तरहा थाप्ट विक्सित भारत प्रूबाई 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 मουν घ्रेजिक बालिथ त्रेशा के बाल शeden का आवледні च्ट्टिसिंग ऌरी चाहए मोल की आवे इंडेशी काुने कर्फिट्यपरे इंड़िते हां विल गाइद का ह्वाहि बात», विली अट ढांन हो राष दि का हॉंग अपना भातां थे अनों स्क्रावा ग्म्रेंसारि कर दो कर दो कर दो कर दो करतव वो पत्वर समरुध् सांस्कृतिक विरासत जो भारत की बड़ी पहचान है उसके दर्शन और 36 गड़ के बाद राजस्तान की जाकी विकिसित भारत में पधारो महारे देश के संदेश को लेकर ये जाकी राजस्तान के बाद चलते हैं महाराश्ट्र की ओर महाराश्ट्र की जाकी जिसमें चत्रपती शिवाजी महाराज के साड़े तीन समवे राजबिशेक वर्ष समारो को दर्शाय गया है चत्रपती शिवाजी महाराज का संदर्श रूप्खे रूप से अन्याय और शोषन के खिलाव था जय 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 जी जाओ झाल आफिटी गधा झाल आफिटी गधा झाल झाल प्रभान तरबादी तवर्णा समाना पुलवादी ते भूठान असेल तेशासना and now let's move on to the next tableau of Andhra Pradesh the tableau is on the subject of transforming school education making students globally competitive विष्वा विद्या नू निर्पावू। सकला विद्या कुमीर में साथी, विष्वा विद्या कुमीर में पोटी, विष्वा प्रगति कि दिसो पालम, विष्वा विद्या ये मालक्षम। जय हो। The transformation of medium of education theme is depicted in the entire tableau. And here comes the next, Ladakh. Vixit Bharat, empowering women through employment in Ladakh's journey. The Indian women ice hockey team, exclusively composed of Ladakhic players, symbolizes this journey of empowerment. 이승-ना, ओÓयत्या, विष्वा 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 डेन में पोटी, विष्वा विष्वा है। कार देला छोद बामा फुला लामाई दमची देला शोद खांडो छोज कम खांग देला शोद और अब सेलामी मंच के सामने धीरे धीरे शान से अग्रिसर होता हुआ तमिलनाड राज की जाकी इस जाकी में तमिलनाड के प्राचीन कुदवलाई प्रणाली यानि मिट्टी के बर्तन में मत पत्र डाल कर चुनाव किये जाने की राचीन परंपरा को दर्शाया गया है पुलबोले कंड थबरकुडिये वाड़ीय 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 वे और अब अगली जहांकी है गुजरात राजिकी जहांकी जो गुजरात के सीमा परियतन की वैश्विक पहचान धोरडो पर आधारित है इस जांकी में गुजरात के कच्छी की संस्कुती को दिखाया गया है जिसने कच्छी घर भूंगा, सानी हस्त शिल्प और रोगन कला सम्मिलित है जांकी में कच्छ घाउं की दृश्यावली बताती है क्यों गुजरात आज विश्व परियतन की नई पहचान है जांकी में फिर के लिए जांकी में दृश्यावली नई तर्षू वर जिए उन्हेवली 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 पहचान है एपस्ए प्रफप्रदा गुजरात it's time to move on to Meghalaya the tableau opens an enchanting display of Meghalia's cherry blossoms transforming the landscape into a canvas of wash and delicate shades of pink in the middle of the day when not the one true one or the one true one joya jim it young कर दिवाल्यक दो बीघ्टस अबर्य कार्ण का मेंमान्या मिखालया ओम आह्तोंसा एक दुवा आरामूनु टॉ फूलागजाओ आप्रियो मिखालाया अगारी के जिंस्ता निंतन सम्यं की अनध पुर स्कां help these diverse themes intricately weave together in झाल्याज मेखाली इंच्छली शुल्श उच्छलिश्गिन च्छेश्ट विट लाहनु ज्जार्गऱ् कॉछ इच्ज्ट। च्छर्गंट च्छोंग श्रू थ्रू र्डिज़ के विजल्ट अविज्द। थू रूद एड़न धृतर्ष एड़ार्टर हैं। कर दो किस एक एक लागा है तर चाहरा टार लिए पर दूख़ा सिल्क पुड़ाइब भार्ड शाम्रद विरासद को दर्शाथी उत्र प्रदेश की मनोरम जाकी जो शी आयोदिया धंपर आधारित है देश्वासियों हाल ही में श्री राम जन्मभूमी अयोध्या में संपन हुए श्री राम लला की प्रान प्रतिश्चा समारों को जाकी के अगरभाग में दिखाया गया है यहां कुंभ की छटा देखकर दुनिया जय जय बोले नए उत्यमों ने विकास के नए रासते खोले जड़ी धुंद उतर प्रदेश की नए राशनी चाई नए राशनी चाई साथ ही उत्तर प्रदेश की सम्रिक विकास जिसमें जेवर अंतरराश्री हवाई अड़ा नोईडा में सबसे बड़े मोबाइल मैनिफैक्टरिंग फैक्टरी इन सभी को जाकी में दिखाया गया है और अब सलामी मंच के सामने अग्रिसर होता हुआ तेलंगान राजी की जाकी तेलंगाना की आजादी आलून आंदोलन के योद्धा और उनके परंपरा को बखुबी दर्शाया गया है and the next tableau approaching the saluting base Indian Space Research Organization the Chandrayaan-3 tableau depicts the successful soft landing of the Chandrayaan-3 spacecraft on the moon near the South Pole प्रिक्ष की उचाय को छूने लगा भारत परिवार प्रगती पत्पर हो रहा देश आज का दिमार इस रो विक्सित भारत की पहचार आरवट भास कर रहनी से शुरू हुआ इस रो का सफर Chandrayaan और मंदल्यान से पहचा नई जायो पर रग्दकन्यान मिशन से रचे नया इतिहास इस रो विक्सित भारत की पहचार इस रो विक्सित भारत की पहचार इस रो विक्सित भारत की पहचार The next tableau approaching is of Council of Scientific and Industrial Research CSIR The visually enchanting tableau of Council of Scientific and Industrial Research aligns with the विक्सित भारत theme and is on the purple revolution ushered through lavender cultivation in Jammu and Kashmir Highlighting agro-technical developments the distillation unit for extracting essential oil from lavender flowers Lavender हर एके तमे लगाओ इत्रक्टर घर घर लेयाओ कम लागत में मुना फक्वाओ सारकी साने कलक्ष्य बनाओ CSIR संग बड़ते जाओ कितना आसान लेवेंटर लगाना नहीं लोगों का पहरा पिदाना एक बार लगाओर करो गुदाई और अब एलेक्ट्रोनिक एवं सूचना प्राद्योगी की मंत्राले की यह जाकी सलामी मंच के और अग्रसर होती हुई यह जाकी सामाजिक सशक्तिकरण के लिए जिम्मेदार आर्टिफिशल इंटेलिजेंस पर केंद्रित है जिसका देश के स्वास्त सेवा, लोजिस्टिक और शिक्षा सेस्त्र में महत्वपून योगदान है और अग्रसर होती है कर्टव्यपत पर शान से सलामी मंच के और अग्रसर होता हुआ पतन, पोत परिवहन और जलमाग मंताले की जाकी जो सागर माला प्रोजेक्ट पर आधारित है मंत्राले द्वारा महिलाओं को अवसर प्रदान करने की प्रतिबद्धिता के साथ नीली अर्थ विवस्था की संचालक नारी शक्ती को इस जाकी में दर्शाया गया है सागर तच संपन बन रहे सफल हो रहे ने प्रयास अधित्पुई शम्ता में बृद्धी बंदर गाहु का हुआ विकास नारी शक्ती ने कदम मिला नव में फैलाया नया उजास पोत परिवहन से संभव हो परियतन का हुआ विकास सौकरि माना, सौकरि माना, सौकरि माना, सौकरि माना, सौकरि माना, सौकरि माना, सौकरि मैं And the next tableau arriving is of ITBP, Ministry of Home Affairs. Ministry of Home Affairs tableau on vibrant villages through symbolism and various themes अबिस्ट नाप्टरिक्टर प्रोट सापतिजू इंटिप्रीटू के अप्रस्टबना alone इकल्वी नविब्रत विछन आविद विब्रांगी। विविविवरी टो क्या ले खिरेश्ट कैसे दो कि दो चिवथ का खालो! The next tablo is of Ministry of External Affairs. The MEA tablo depicts successful completion of India's G20 presidency and its achievements. It reflects India's leadership of addressing global issues in an ambitious, decisive, inclusive and action-oriented manner. और अब सलामी मंच के और अग्रिसर होता हुआ भारत की चुनाव आयोग का ये मनोरम जहांकी. जहांकी एक सशक्त विवरन का सांगो पान्चितरन कर रही है कि चुनाव प्रक्रिया लोकतंत्र एक्ता का उत्सव है. साथ ही धोराती है कि मद्दाता की प्रिष्ट भूमी इस चुनाव प्रक्रिया में कितना महत्तोपूर्ण भूमी का निभाती है. अब सेलामी मंच के ओर अग्रिसर होता हुआ केंद्री लोक निर्मान विभाक की जहांकी सेंट्रल विस्टा विक्सित भारत का प्रतिविंब. इस जहांकी में कर्तव व्यपत नया संसत भवन नव स्थापित नेताजी सुभाष जी की प्रतिमा को बहुत बखुबी प्रदर्शित किया गया है. नया विक्सित कर्तव व्यपत एवं नया संसत भवन विश्व के मानचित्र पर अमिट चाप छोड़ता है. यह विश्व पतल पर अपनी नई पहचान बनाने और टेजी से विकास करती हुए नय भारत का प्रतिविंब है. संस्कुर्टी मंत्राले की जहांकी इस संदेश के साथ की भारत है लोकतंत्र की जननी. भारत की लोकतंत्र में सदैव आस्था रही है. वैदे काल में सभा और समितियों की नीव रखी गई थी. भार्टिये लोकतंत्र प्राचीन काल से सामाजिक सदभाव, समाविशिक्ता, समानता, समरस्ता और स्वतंत्रता से परिपोन रहा है वेदों में सभा, समिती और संसत जैसी जन भागिदारी वाली संस्थाओं के उलेक इसके प्रमाण है महाजनपदों में हमारी सम्रिध लोकतांत्रिक विरासत का उलेक मिलता है जैन और बौध दर्शन में भी लोकतांत्रिक परमपरा के अनुसरन के द्रिश्टान तो मिलते हैं इसी तरह के संदर्ब हमारे अन्यग्रंथों में भी हैं उत्तरमेरूर, उकल एवं अन्य स्थानों पर उत्केर्ण अभिलेक हुमें निर्वाचन पद्दती एवं प्रक्रिया के नियमों का उलेक है चंद्रगुप्द, अशोक, कृष्णदेवराय, अकबर और शिवाजी जैसे महानशासकों ने अपनी अपनी शासन व्यवस्था में लोकोन मुखी शासन की श्रिष्ठ उदाहरन प्रस्तुत किये हैं पंचायत और ग्रामसभा जैसी व्यवस्था भारत की कावों में विशेशकर इशान्य भारत की राज्जियों में भी परंपरा से दिखाई देती है हमारा सुद्रन सम्विधान हमें हमारे देश में लोकतंतर की शदा आश्वस्था की सदा आश्वस्थी देता है अपनी सुदेर्ग और गॉरवशाली परंपरा की कारण ही भारत को लोकतंतर की जननी कहा जाता है and as the tableau from the Ministry of Culture passes on we have cultural performances the theme Vande Bharatam, Nari Shakti for the third year the Ministry of Defence and the Ministry of Culture present their cultural extravaganza Vande Bharatam, 1500 dancers, 30 folk dance styles 199 are tribal dance artists, we have Bollywood artists and classical dancers and this grand performance representing the cultural splendor of India a symbol of the tireless creative work of the Sangeet Nadak Academy and the Zonal Cultural Centers, an autonomous body of the Ministry of Culture out of the total of 1500 female artists we have 199 from the tribes, 399 classical dancers and 56 from Bollywood of the masks that will be seen here 57 masks are related to tribal dances while 63 are used in folk dances Kuchipuri, Kathak, Bharatanatyam, Satriya Uriese, Manipuri, Mohaniattam you name the dance form they are all going to be represented here beauty and culture with perfect grace, rhythm and diversity it's a very proud moment for India to showcase the complete kaleidoscope that makes up this great nation a nation we call home a nation that we belong to cultural performances Vande Bharatam depicting Nari Shakti here on Kartavya Path everybody wanting to identify with a particular dance style familiar to them, close to them or close to their state so everybody all set to witness this beautiful segment of the Republic Day Parade as India comes together to celebrate its 75th Republic Day a lot of agencies have put in their effort to synchronize the sound system each dancer beautifully choreographed and synchronized Bharat, yarni Bhavya Bhugol और अतुल्य इतिहास शास्त्रों के मूल सिध्धान्तों से समावेशी सम्विधान तक शून्य के आविशकार से डिजिटल विश्व में व्यापक छलांगे पंचांगों के खगोलिय गणित से चंद्रयान की सफलता दुनिया के कॉर्परेट क्षेत्र में भारतियों का समान जनक रुत्वा विश्वशक्त की डगर पर बढ़ते कदम ये परिणाम है देश हित को समर्पित सोच का सधे हुए सन्निष्ठ नित्रित्व का कर्मयोग के कार्यान वयन का ये है संकल्प से सित्धी बंदे भारतक है नमन तुझे है नमन तुझे है नमन तुझे है नमन तुझे संकल्प लिये जोमी होंगे उन्हें सिर्थी तक पहुचा लगे कि एजन्व पूनी है ज्वर्ग पूनी है आणास हैं, आणास हुआ काम्यार सुभा. тут पहला सुभा. आणास बजबू काम्यार सु लेटा, इंडब ऑफि करना. लखे चारे प्लिः है गुट्रेश उहर मिलिए ऑने कर लोगी है उन्हें सित्धी तर बहचाना है कर दो जो को तरफ ट्रफ कर दो कर दो गुंदा है केसरिया बालम आवो निए केसरिया बालम आवो निए केसरिया बालम आवो निए केसरिया बालम आवो निए किसरिया बालम आवो निए किसर बालम आवो निए बाल, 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 बाल! बाल, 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 बा है अगर्धिति दिखाती है इसी लिए ये भारत भूमी शान की रूत गहला दी है संकल्प से सिद्ध के लिए हमने लिए हैं पांच प्राण विकसित भारत का लक्ष गुलामी के हर अंच से मुक्ति करें अपनी सम्रिद्ध विरासत पर गर्व एकता और एक जुटता हमें रहे कर्थव्य की भावना अग द्रिश्ट है वर्ष दो हजार सेंथालीज पर है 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 जवार जए है खिसार जए है विध्यार जए है असंधार माली शक्ति युवा शक्ति नाली शक्ति और युवा शक्ति तरती दगती में यूगता जए है जवार जए है जए है किसार जए उस सॉनिए पहर जए मार जए अ आय कह बिखाने जो नहीं कि बहुती है कि जो बिखंगेविे कि टीचिका बदे आके लिए कि एना किदे लाओदा कि लाओदा कि लाओदा कि लाओदा कि लाओदे podstaw पेलड पन्तले हमें की आख principle. किister में ःख波 들어, क्यांक giàूत चुरुल unhealthy, जब बब्रब्रब्र को तुरु? जब बालगे थेल्यों दोंख को. छेई आंचे को, वे आंचे को, पन्तले हमें को. assess sorta. स्कृति हमारी गुरवशाली संसार हमारे बलशाली विँके खरी गुर। क्यों गर्व करे ना हम डिभार तन आढ़े हैं हम डिभार तन पोच करश करबर ही लेंगे अगरंदम। आरहे एरुम अन्दे एरु ओ आरहे एरुम। आरदम, आरदम। पंदे आरुम। संतल्क लिये जोगी हमें उन्हें सिद्धी तक पहुचाना है। बंदे आरदम। संतल्क लिएम। बंदे आरदम। प्रकाशित कर रहा है विश्व को भारत की विश्वशक्ति के रणों से विश्वशक्ति पर सामरिक नहीं सांस्कृतिक, सामाजिक, आध्योगिक, आध्यात्मिक हमारा लक्ष है विश्वशान्धी और भारतिये जनता की सुख समरिद्धी हमारे विश्वकुटुम्ब के लिए ये हो सकता है, हो के रहेगा वर्ष दोहजार सैंतालीस हम आ रहे हैं भारत की सांस्कृतिक विविदिता एप विश्वकृतिक, विश्वकृतिक, कुष समयाए्य। The appreciation of the spectators, palpable as they give them a loud and long applause, a kaleidoscope of colour, music, classical dance traditions, contemporary and modern dance styles, a huge expansive canvas of cultural pageantry being displayed, Vande Bharatam. As we move towards the culmination of the parade, we now await the grand spectacle, the motorcycle riders who will display their acrobatic skills on the ground, and then the grand finale where we will see the aerobatic skills in the sky of the Indian Air Force. the excitement really palpable here as we strain our eyes to the left of the saluting base to see the first rider of the combined women's contingent of the SSB, CRPF and BSF for the first time on Kartavya Pat the debut of this year's Republic Day Parade the riders have obviously been training for a very long time to display their skills here the crowd's restless because they know that they have to be alert to the riders who will flash by we have the invited guests from various states and union territories dressed in their traditional attire also witnessing this historical parade paying attention to what is going on on the ground President Macron Prime Minister Modi all watching the riders of this combined contingent all women and we can now see their headlights on as they are approaching the saluting days they are a determined, mentally alert and physically fit group with unmatched courage, stamina and precision in handling their moving vehicles it's indeed creditable to them that they not only have to maintain speeds maintain a balance and also complete their maneuvers in the stipulated time but also have to be alert to any untoward event that might take place and they do this ensuring that it is done efficiently and in complete safety Assistant Commandant Seema Nag of the team right in front on the motorcycle as she salutes as she salutes I am में लुट कर दो को दो फिस बारा प्राव कर दो इंद आर वन कि अर जो खुट अंया ड़िक लिए घए ये टीम जब रोड़ आप इन जज दो जो अच्छिछ वह बार जारे ला झाम आट फिस दूब आर विए इन तर इन और आऴु फी लोग्रीर किस दूड चैन युट जे विन उन्मूराब आणेट एक्षए नहांव गट्राइब उन्यावला नहांगे प्राइब नीजिस्ट रिए स्वेजू के आप सब्सक्राइब तरोगे अन्यावर्ट कर taxpayer आजिकनागे करें झाली आफ्री युटकोंडेव कि दुनेंद सबस्ताइब तरह दूने के लिगाद महिला कार्मक उनको सहयोग करते हुए योग से सिध्धी, मन और शरीर के सामन जसे का प्रदर्शन, Constable Anita Bharati और साथ अन्य महिला कार्मक के साथ उन्हें इस फॉर्मेशन में देखा जा सकता है। Constable Rekha and 11 others proving that योग is essentially a spiritual discipline based on an extremely subtle science. The emphasis on discipline and exercise through yoga. Sadhana, Constable Shivleela with 9 others, single-minded concentration allowing them to perform on those beam rows. Constable Vijayta, Balale, Rao and 18 others demonstrate the oneness of thought and action in Tanmayata. CRPF, BSF की एक महिला दमान इस समय सलामी मंच के सामने संतुलन और शोरिय का असाधारन उधारन पेश करते हुए. अनन्ता, देजस्वता, शूलो आस्मान जैसे formations, SSB और CRPF के महिला कार में करतव पत को गर्म जोशी, रुमांच से सराबोर करते हुए, उपस्थिजन समू आलादित है, रुमांचित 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 Constable Shaikh Kajalilahi with 11 others displaying mindfulness which shows the balance that they achieve between personnel a teamwork that is on display अगली फॉर्मेशन की फिशे वस्तु है समनवे स्थिर्ता इसे CRPF की Constable साची पांडे और उनी से अन्य महिला कर्मियों ने तयार किया है सलामी बंच के सामने से गुजरते हुए इस प्रदर्शन के माध्यम से बंच की फोकस्ट अटेंशन को दर्शाया जा रहा है और इसके ठीक पीछे है पनेकल आप दो फॉर्मेशन सियानी यशा स्विनी Constable Vandana और से तालीस अन्य महिला कर्मियों इसमें शामिल, समनवे, साहस, समावेशिता का बेजोड प्रदर्शन और लिजुड की खर्शन के शुड की प्रशन की इसावेशने ऑ्रिफ्ते हैं विछ रूंटी अवीश ब्रवाशिते व्यूशें विप्सिसे रूंटी एपिर्य अटेंशन चैज विछ गजी हैं नेली हैं खून एफट्ट शूर्चे मुद्चन mist फिर्फेंग अईप एत्र एंस घ्क जान भाइब लगाइब धाण विट्स विट्र इन घ्र खूना विट्ट टे एंट रखेंग जाएपोर्ट कि अईयृ विटूर्ट से त्रॉटी ते अवी ओंस्ट aerobatics done with professional precision in fact traditionally flypast also serve as an aerial salute they show respect display aircraft showcase flying skills and delight the public utsukta se intazar hai yahaan par harveti ko kuchy der maya hawa yusena ke hawaii jahaz karthavipat ke oopar se jab guzrenge ek shandar flypast or us ke liye aane waale jitne bhi hawaii jahaz hain kudesh ke alag-alag yusena ke airbase se uraan bhar kar yahaan pahuncate hain aur krm se uske baad karthavipat ke oopar se guzrette hain behtarine samanway aur nientron ka pradarshan hoota hai flypast yusena esmarao ko nye ucchaiyon par lejaati hui kuchy der mein yahaan shandar flypast and today we are showing you actually aerial shots taken specially to actually make this whole flypast become very real for you and these are shots taken from prachand the first formation which is in a short while from now will go past the saluting base and these shots have been specially procured and are presented here so that not only do you get a real or if you want to say surreal experience of the complete flypast and to herald the beginning of the second innings the prachand formation led by our very own indigenously manufactured light combat helicopter flanked by the apache and indigenous advanced light helicopter mark 4 in arrow formation led by group captain and deepak vishnoi the apaches are from 125 helicopter squadron gladiators being captained by group captain anand kumar yadav and wing commander hashir habid vayusena medal with squadron leader ragi ramachandran as the co-pilot and following them were wing commander rupendra kumar mishra and wing commander sushil kajuria in the indigenously designed and developed helicopters of the 116 helicopter unit known as the tank busters or prachand formation ke baad ugly formation hooghi tangil ye drush kaisa tiktahaya formation aap ke liya khas torper in ko record kia gaya or is some a aap in a day who can go to the kakotah tiktah kakotah nation in the dhukta kakotah sushil kakotah डॉनेर विमान है उसकी कमान विंग कमांडर शुभम मिश्रा के हाथों में उनके साथ फ्लाइट लेटिनेंट साई श्वध्धा और जो दूसरा डॉनेर विमान होगा उसमें स्कॉर्डन लीडर नेकिता मलोत्रा और उनके को पाइलेट फ्लाइट लेटिनेंट एन गुरुन तंगेल फॉर्मेशन वे निगाहें आकाश की और राश्रुपती भवन की तरफ वहां आकाश में एक एकर के ये हावाई जाहाज करत अबेपत की और पहते हुए और फिसी कर झाल ये कि अ normalmente आकाश कर दो सलिधा वया हुए आकाश लोत है सरते हुए 200 फ्रत मिक है नहीं MR 2 15 Hazे है ये विद वे तरॉटर स्वेट तूम प्रोश्वं जोर्म और टे विपन है की यें मlar अर्जस अलिए ऑान आटासेठी शर्च ग्रे मिलिए ट्री धर्च तर सусов toस्या और रार डिभुंध मेल का ओल ड्यवट यह बंप선 कि और ऊ 130 J tactical transport aircraft in week formation being flown by group captain Ankit Raj Singh and squadron leader Sparsh Halawat to the right and weak commander Manish Vyas and squadron leader KV Prasad to the left all from 77 squadron known as the Veiled Vipers Kartavipat ke upar Urjan Formation Air Force ke Marshall Urjan Singh ke naam पर यह formation करता विपत्थ पर धूप तो निकल आई है लेकिन अभी आकाश में धुंद बाखी है इसलिए धूंड़ना पड़ता है इन फॉर्मेशन को लेकिन उत्सुक्ता बरकरार और यह अगली फॉर्मेशन नेत्र फॉर्मेशन यह उसके दृश्य जो पहले से रिकॉर्ट किये गए हैं और इस समय हम इने देख सकते हैं आकाश में नेत्र आकाश में आखें चाहिए टोह के लिए एंब्रेयर विमान इस फॉर्मेशन की अगवाई करेगा स्वदेशी निगरानी सिस्टम से लाइस यह एरबॉन अर्ली बॉर्निंग और कंच्रोल है यह शत्रू के विमान को बहुत दूर से पहचान कर अपने लड़ाकू विमानों को उन्हें नश्र करने का निर्देश दे सकता है इस विमान के दोरों तरफ मल्टी रोल सुकोई 30 MKI फाइटर विमार एंब्रेयर की कमान ग्रुप कैप्टन S. गुना शेकरन सुकोई 30 में ग्रुप कैप्टन उत्तर कुमार और रिंग कमांडर मनीश जाकर विक फॉमेशन में उडान भर्कते हुए करतावयपत के उपर से गुजरे You know viewers the special shots that we are bringing for you the pre-recorded ones are the closest that most of us can get an experience of actually being in one of these aircraft and flying them Here these are shots of the Varuna formation Kartavya Pat will now resonate with excitement Varuna is the god of sea and rain the deity of the coastal landscape and according to an Indian Navy Pilot it's a very very special plane for them so an Indian Navy P8I maritime vehicle Leading this formation with two suit 30s of the Indian Air Force in Vick Formation The P8I being flown by Commander Ruchit Gore along with Group Captain Manoj Yadav And Wing Commander Parvinder Singh, Chahal as Varuna 2 and 3 flying the Sukhois of 31 Squadron Popularly known as the Lions The Lions roaring across Kartavya Pat today Varuna Migration Varuna Formation Is the third formation Varuna Formation Or this formation The third formation And this formation Which we have recorded This was how we can record this This is what we can see Do not see The Hind The Saga Saga Sharuna The Shaker Ash The ministry And this formation the power of the वायू सेना के C-17 विमान की कमान गुरुप कैप्टेन समीप निजहावन के पास है और इसके साथ दो सुखोय 30 विमान स्कॉर्टन लीडर अमित कुमार यादव और विंग कमांडर अक्षे अरुन महाले की कमान में कुछी देर में यहां करतावे पत के ऊपर से गुशरेंगे प्रिवार प्रिया क्या बात साथ प्रिया ताफिश खूए और इसक्वाद की के आपटे में धो खार गुशरेंगे हो प्रियू आप प्रियू विमान के खा करेंध यहाद कर दो कारी है और आफ अ the pre-recorded visuals are definitely very clear giving you clarity but today though we all did pray to the sun gods but yes we got some but we didn't get some now we have the amrit formation and these are views that you can see of that all jaguars formation derives its name from amrit kal india's vision for 2047 and the arrowhead formation will be flown by six jaguar aircraft led by group captain nagendra visek along with his wingman wing commander manorat sabarwal wing commander vishwanathan naga wing commander jay krishnan squadron leader akash karpe and wing commander chakrapani kajla all from the 14th and five squadrons popularly known as the bulls and the tuskers respectively lag-bhag 600-700 km prathiganti ki raftar or unchai 300 meter ki akash mein ojhal ho gaye chay jaguar viman group captain nagendra abhishek ki command by the all Rafale aircrafts the Vajrangh Formation meaning diamond-bodied showcasing six Rafale fighter aircraft of the Indian Air Force led by group captain Abhishek Tripathi with his wingman, wing commander Chaitanya Suryvanshi squadron leader Yash Savalkar wing commander Amit Verma squadron leader Sushil Sinde and squadron leader Vijay Chandgude all from 101 squadron known as the Falcons त्रिशूल फॉर्मेशन कर्तव वेपथ के सामने जो नहर है उसके ऊपर से कुछी देर में तीन सुखोई 30 MKI लडाकू जहास त्रिशूल फॉर्मेशन में गुजरेंगे 900 किलोमेटर प्रति घंटे की रफतार रॉराई का नाश करने के लिए ट्रशूल वामेशन के अगवाई कर रहे हैं गुप कैप्टन सचिन अरोडा और उनके साथ गुप कैप्टन ओमार ब्राउन और विंग कमांडर नवजोग सिंग फ्र quién as ुध सू 30S go past the saluting base flying at these heights and speeds the pilots are rigorously trained to handle extreme physical and mental pressure and the focus and expertise with which the fly maneuver change direction and speeds at these Heights requires unparalleled courage determination and passion for flying वीजियों जाइ एन वीजै कि ये टीजै परहा है वीजै अच्छ जचे में ये करने एक परी फ्रफ एक नेजाए अचे जोरी थाइ एक कि टुझ이ई लिए लाइवार, वीजै ये भीजै वीजै है it's a very spectacular maneuver in the vertical Charlie an acrobatic maneuver in which the aircraft pulls up vertically and carries out rolls at that altitude before stabilizing at a higher altitude aircraft was flown by group captain Arun Kumar and co-piloted by squadron leader Shivangi Singh both from 17 squadron known as the Golden Arrows so all heads turning skywards and the gaze searching for the glimmer of a silver we are once again filled with wonder and respect for the brilliance of this display by the Indian Air Force Shandar fly past हमारे वाईव वीरों ने एक रोमांच की नई कथा एक नई उचाई यहां दर्शादी बहुत ही उत्साहित जनसमू इस 75 गंतंत्र दिवस समारों पर उत्साह और रोमांच बहुत ही शांदार समापन Shandar fly past वायसेनका absolutely so though the parade here concludes at Kartavyapath today the celebrations do not end as we saw those happy faces excited young people today with the understanding that India has come a long way since it became an independent republic with a lot of hard work dedication and wise leadership from many quarters we know that we still have a long way to go to ensure that the Constitution we adopted and whose adoption we celebrate today takes on true meaning for every Indian yes we have a lot to celebrate to the young population positioned to accelerate economic growth a vibrant democracy where the Constitution guides and shows us the way and an inherent belief in unity that will always bridge the differences and diversity the president's bodyguard have arrived here to escort the supreme commander along with the chief guest for today's parade back to Rushdhupati Bhavan as we reach the culmination of the 75th republic day parade all the officials standing in line we now see the president's bodyguard it is a reflection of India's journey over the past seven decades and a glimpse into its future aspirations झालावेंडाओंगेंटी कि झालावंगेंटर चाहित! आथाओंट सुलूड चाहित! झाल झाल िष ऑरत्माठकी जे, जाल झाल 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 झाल। कर दो नहीं हो गृष्व अ किस्ट काष्ट टृज भी ट्री चीफ लिज़ अीफ डिए्टाफ ट्वेड़ेब्स ए लो टॉब्स दॉफ जो टॉब्स शूब्स थॉब्स शॉप टॉब्स विया लिए बॉव टॉब्स नहींसितर अर सुड़ेब्सेटिम पॉम्प और पाजिंट्री इस बार का गणत्मत्र दिवास समा रहो कई माइनों में खास है इस बार विशेश रूप से आमंत्रित लगभग 13,000 अधिधियों को यहां बुलाया गया उनके लिए विशेश दीरगाहों में स्थान निश्चित किया गया और इस समय पाननी राश्ट्रोपती आज के समारो के मुक्यतिती फ्रांस के राश्ट्रोपती प्रस्थान करहे हैं सलामी मंच से पाननी प्रधानमंत्री और अन्य गन्यवान व्यक्ति एक भव्य और शांदार समारो जिसमें लगभग 40 वर्षों बाद बहुत लोगों ने बग्गी को पहली बार देखा एक पीड़ी बदल गई इस दौरान जब पिछली बार करता वे पच्पर ये पगी आईथी राज ये भवे समारो अमरा पच्टर्वा गंतन तृदिवस the president of india the supreme commander of the union armed forces ready to depart from the venue along with the chief guest for today's parade the president of France and today as president drop with it more more leaves the saluting base she carries with her the warmth of another parade showcasing India in all its myriad colors forms and strengths an aspiring nation on the move a country coming into its own learning and growing and yet at times leading with knowing capable paradoxical dependable and vocal not very describable but yes very relatable in fact in India similarities make us one and our differences make us strong and as we conclude our 75th Republic Day celebrations here on Katavya Pat the thousands who came to see the parade go back home we once again wish with all our warmth on the public day greetings it's a day of celebration the president's body guard now getting in command to position themselves to the right and the left of the bunny and escort the dignitaries towards rush with the power warm smiles warm feelings and a warm sense of satisfaction so all those who got out early in the morning seem very content yes it was worth it yes it was worth coming out here to see in India a resplendent vision a slice of our country is इने एस्कॉर्ट कर रहे हैं प्रेसिडेंट बॉडिगार्ड के जोशीले जवान रजिमेंट के कमांड़न्ट कर्नल आमित बेरवाल अपने घोडे ग्लोरियस पर राष्टपती महोदे के दाहिनी ओर और बाई ओर अपने घोडे पर कर्नल रमाकांट लेटेन कर्नल तब राश्टपती जी की भग्गी की अगवाई अपने घुड़े अरजुन पर रिसालदार सुन्दर सिंग तमत कर रहे थे। अपने स्थानों पर मौजूद हैं जिन्नोंने देश की समर्द सांस्कितिक विरासत और वैभव का अलोकिक प्रदर्शन देखा जिन्नोंने सामरिक शक्त के प्रदर्शन देखे पानियो प्राष्टपती महोदे शीजिक दीब धनकर प्रस्थान कर रहे हैं करतविपर्थ The Vice President, Sri Jagdeep Dhankar and his wife, Dr. Soudesh Dhankar, taking leave from the saluting base. As each of the dignitaries will slowly move from this venue, the Honorable Prime Minister making his usual stride कर्देन चाजिवा और किन चृस्टरी एलो प्रिटार्थ एलो चोड़ ध्यू़ एलो और एका महीं एलो एलोग一個 प्रीच धूर्णिवाद्वाद्सु प्रिजवाद्स फाड़ एलो इलो. ये भucci कियो अटे कि जानकाव तरह उन्हें कर रogrयों तो के-टा का चेन एक 30 लगर की T उनल YOU台 हो forgiveness को जानका . एकत्की इन शुरती होनी जिस फटेँ इन के Kenya झात्तव के फिस्तक परिम के का एक पर्योमिन तो है क्षित को हम कि टुडिए ट। लिएड कीन Prime Minister acknowledging the presence of these special invitees. A lot of women who are here, specially invited to participate in the Republic Day Parade from distant corners of the country. You can see a section of the Northeast represented there. यहां आने वाले हर व्यक्ति को इंतजार रहता है, प्रतीक्षा रहती है, जब प्रधान मंत्री दर्शक दीरगाओं के निकट जाते हैं, और उनका भिवादन स्विकार करते हैं, बहुती रोमान से भरे हुए एक शन होते हैं, जब वो प्रधान मंत्री को अपने इतने निकट पाते हैं, ये वो दीरगाओं हैं, जहां पर विशेश रूप से बुलाए गए अतिथी, अलग-अलग योजनाओं के लाभार थी और अनंद सूत्र के बुनकर और कारीगर इसके साथ-साथ स्वैम सेवा समू के लोग गाओं के अलग-अलग प्रतिनी थी, ये सभी यहां पर मौझूद और इनकी दीरगाओं के सामने से, प्रदान मंत्री गुजरते हुए, अभिवादन सूइकार करते हुए. Indeed, the Prime Minister has always broken the barriers of security, which is actually a matter of concern for the security persons who are on duty here. But the Prime Minister has to acknowledge and celebrate the contributions of all the people who are assembled here, those who are watching, those who join him for this spectacle. The form of government chosen by the leaders of a nation is a critical determinant of the type of life its citizens and future generations will live. And when India chose to become a democracy, it set for itself a daunting and difficult path. Because to uphold democratic principles in a country that was yet to experience unity as a separate entity and that too in a nation that was as diverse as one could be, which we saw today, was surely no easy task. And today we can see right in front of us as Prime Minister Narendra Modi walks along the enclosures that as the largest democracy in the world, India has kept its democracy vibrant and strong. Its people are its priority. Its people are its engines. Driving change, powering growth, giving direction. And therein lies the core of a future developed nation. A developed nation that young generations sitting in this audience and young viewers, all of them tuned in to this live telecast. That's a future in store for them and for all of us. The अवेपत पर काफी बड़ा इलाका है सलामी मंच के ताएं और बाइयों जहां प्रधान मंत्री दर्शक दीलभाओं के निकट जाकर अबिवादन सुईकार कर रहे हैं और जन्ज समूब बहुत ही उत्साहित उनको अपने निकट पाकर यह ऐसे क्षण जिने यहां मौझूद कई दर्शक अपने कैमरों में कैद कर रहे हैं उनके लिए विशेश अवसर और आज हमारा गनतंतर दिवस समारो समापन की और बहुता हुआ in fact a question that often comes up in today's world of quick turnaround times and task delivery orientation is what is the role of traditional ceremonies and protocol well institutions need to be nurtured organically and today's celebration is an organic nurturing of that institution like we nurture our democracy beyond the individual focusing on the nation a healthy democracy resting on transition of generations of people of parties in power and the seamlessness constitutional nature and dignity of these transitions strengthen a democracy and India is a live example of not only transitions but also of a democracy growing from strength to strength प्रधान मुंत्री दर्शक दीरगाओं की निकट जाते हुए और कोई भी दर्शक दीरगाओं ऐसा लगता है उनसे चूटी नहीं जहां तक वो पहुँचे नहीं यहां दर्शकों का अभिवादन स्विकार करते हुए अंदाजा लगाई है पूरे करतव विपथ पर 77,000 दर्शक आज यहां मौजूद रहे जिनमें 13,000 विशेश अतिधी थे अलग-अलग योजनाओं के लाभार थी स्वैम साहेता समू अनंत सूत्र के कारिगर मन की बात में जिनका जिक्र प्रधानमंत्री ने किया वो सब और अब ये वो द्रश्य जो याद रह जाएंगे सबको जैसे आना सफल वा सपका, प्रधानमंत्री ने कि दिरहां के निकट गए अभीबाद न सुएकार किया And that's why National Day celebrations are reflective in nature too. today's celebration started with homage to the Amar Javan and when the color the pomp and the pageantry of the parade began we had securely place them in our hearts and that courage and valor was the lens we used to view the parade times are changing contexts are changing science and techniques and technology is changing in fact the art of war is changing but building people to people relationships being connected to the people connecting the people that is a skill that doesn't change today we are linked to each other but not so connected and this walk down Kirtavya Pat by Prime Minister Narendra Modi is building a deep connection Kirtavya Pat is about 3 km long ago and the Prime Minister has now moved on to the here is the direction of Kirtavya Pat. This is the direction of Kirtavya Pat. वहां अगर हम थान ले तो एक दिन अवश्य पूरा होता है वक्त बदल रहा है हम वक्त को बदल रहे हैं यह राश्र पत है सम्रिध्ध भारत का सशक्ट भारत का गर्णतंत्र देवस की शुबकामनाएं थन्यवाद चये हिंद झाल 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 झाल